नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स झाल्स प्राइब करें शिमारू चानल्स प्राइब करें शिमारू चानल्स प्राइब करें शिमारू चानल्स झाल्स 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 झाल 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 मैं दिखाती हूँ तुझा झाल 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 मगर इंकलाब की आवास वहां उठाना चाहिए जहां सिंदा लोग रहते हैं यह तो मुर्दों की बरसी है और मुर्दों की सामने चिलाने से इंकलाब नहीं आने वाला है चल चल घर चल मैं पूछता हूं बाकी के लो का है वो बाहर है साथ उनको अंदर आते वे शर्मा रही है तो यह क्या कर नहीं हो बेर जाना से चल आप सरकार अगर आपका खुम हो तो दुर्गा को उठवाले दुर्गा के इंजाम बाद में कर लेंगे पहले सहरिया के बेटे को ठीकाने लगाने बहुत जरूरी है ठाकर साहब किसको ठीकाने लगाने की बाद सोच रहे हैं क्या बताओं इंस्पेक्टर साहब मैं ठाकर धरम पाल जो बरसों से जानवरों की इस बस्ती में धरम को पाल रहा हूं आज मुझ जैसे आदमी को एक मामुली दो कोड़ी की इनसान के सामने सर शुका के रहना पूरेगा आपकी शान में गोस्तागी करने की हिम्मत किसने की वही हरिया का बेटा क्यान है मुझका जी कुंदन कुंदन यह होता आए यहkeeper नहीं होद होता आकाम करते हैं हम उने प्यार देते हैं पिर तरगधाते ने की जरूत है वह हमारी जमीन पे जुना रहता है कि चुपले हमारे आकाम करते हैं हर्मस्ताइए मजबूरुंकों पैकाना शुरू कर दिया है मैं आपको यकीन दलाता हूँ कि वह हमेशा हमेशा के लिए आपके रास्ते से हट जाए मेरा ख्याल है कि आज उसे बहुत अच्छी तरह सबक मिल गया है दोई दिनों की बात है छुटियां खत्म हो जाएंगे और वो चला जाएगा मैं समझता हूँ हुजूर कि इस बात को आगे न बढ़ाएं तो जादा बेहतर होगा उन्शी जी हमारे आदमियों की पिटाई है उसका क्या होगा आपके आदमियों की पिटाई किसने की बंजारा की बेटी दुर्गाने दुर्गाने वो शायद अपने बाप का अंजाम भूल गई है वो भूल गई कि उसका बाप आज तक हमारी वज़े से जेल में सर रहा है ऐसे बंजारा की सजा खतम होने और कितन बाकी है सिर्फ दो महीने लेकिन आप फिकर न करें वो जैसे ही जेल से बाहर आएगा मैं एक दूसरा केस बना कर उसे फिर से अंदर कर दूँगा बाबा तो मैं मा मा देखो बाबा आ रहे है उटे मुना बाबा अरे मेरे बच्चो तुम लोगों को देखने के लिए तो मेरी आखें तरस गई थी लेकिन आपके सजा पूरी होने में कुछतिन मैं जेल से भागाया हूँ भागाया? लेकिन क्यो? अभी सजा पूरी होने में सिर्फ तो मही नहीं तो बाकी थे अगर पुलिस तो फिर से पकड़ लिया तो अब मुझे कोई नहीं पकड़ सकता मैं तुम लोगो लेने के लिए आया हूँ चलो कहां ले जाएंगे हमें? यहां मैं रहूँगा मैंने फैसला कर लिया है कि धरंपाल को मैं जायन की जिन्दगी जीने नहीं दूगा वो सकता है कि धरमपाल के आदमी और फुलिस पीछे से तुम लोगों को परिशान करें, इसलिए तुम लोगा मेरे साथ रहोगी, चलो बाबा, मैं और मा कहीं भी रेलेंगे, मगर इन छोड़े-छोड़े मासु बच्छों का सोचा तुमने, ये लोग कहां बढ़कते रहेंगे, चंगलों में, पहाडों में, नहीं बाबा, नहीं, सजा की कुछे दिन तो बागी रहेंगे, वो काट लो तो नहीं, जब तक मुझे ये मालूम नहीं था कि धरम-पाल ने मुझे सदा दिलवाई है, मैं चुख्यास दिलवा, लेकिन जब संतो ने मुझे जेल में ये बताया, कि मुझे सदा दिलआने के पीछे तो मैं ये परदाश्ट नहीं कर सका, कि बेगुना होते हुए भी मैं जेल की सिलापों के पीछे सड़ता रहूं, आज तुम लोगा नात पन कर इस तरह जिंदगी बिताते रहूं, पिछले छे महीने मैंने जेल में किस तरह काटे हैं, ये मैं ही जानता हूं, और अब अब में तुम और भी गुनेगार हो जाओगी, धरम पाल को उसके किये कि जजरा कानूं देगा, कानूं, कानूं सिर्फ अमीरों के लिए होता है बेटी, करीबों को इंसाफ देते वक्त वो आंखों पर पठी बान लेता है, इसलिए धरम पाल को सजा सिर्फ मैं दूंगा, चलो करो, मेरी बात मान लो बेटी, विद ना करो, अब भी वक्त है निकल चलो, नहीं बाबा, मैं इन बच्चों की जिंदेगी खराब नहीं होने दूंगी मुझे तुम पनाथ है बेटी, अरे बंजारों की बेटियां भी बेटों जैसी होती से, अच्छा मैं चलता हूं, कभी ने कभी मिलने आतर होंगा, और जैसे ही बंदोबस्त हो गया, रुपए बिच्वातूंगा पर नहीं बाबा, हम महनत मद्दूरी कर लेंगे, मगर बापकी कमाई, नहीं चाहिए रो मत, रो मत मा, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा मा अब ते किसी उमीद बजी रही थी, कि तेरे बाबा वांपस लोटेंगी, तो इस घर के सारे खुशिया फिर से आजाएगी बगर अब वह सहरा भी चाहता रहा तो क्या हुआ, यह हो न, बाबा ने हम लोगों को बच्पन में जो होना सिखाय था, बस अब वही खाम आएगा क्या मतलब तो सब कर तमाशा करेगी हाँ क्या मतलब तो सब कर दो कर दो मुआ हके क्या कि तुरिम पया रादून सुट्व में आढरिंगी क्या मतलब तो इस अब बच्पन में बच्पन में गरे खुशू माम तरूनी पीतर बया, पीतर बया, तो भी तो जोगां करूंगी, हो जोगां करूंगी जरचर की जवाने के सपने देखना, और चल्वे की चल्वे कारे देखना, मैं जोगां करूंगी तो भी तुम्हारे उप्ष मैं अपनी, अरे जोदे करूंगी करूंगी, पिने आप करूंगी जोदो काम करूंगी हुआ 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 है मेरे गानों पे गुष जो भचल जाएगी अर वईयों के नियत बदर जाएगी मेरे पतली को मरने तु नहों चाएगी दिवाने दिलों को ये चरब पाएगी हमें तो रातों के निंदिया हादा मुआ करूगे देगर बया तो गीचो धुथ का करूगे देगर बया तो गीचो दुथ का करूगे पर ले काना दोंगी, फिरका लाँ करूंगी एकर बया, एकर बया, तो की जो जो काम करूंगी, अब जो जो काम करूंगी घiszते एकर बया, तो काम करूंगी ज्योता रहँ पा मुनेशकी जोस सतैंगी पर बयेँगी जोसलो आए प्रीखकश का सकते हम जेख़ने थर वाला, Tea क mix दूरुगा, हम का सताते हैं, ये सारे गाउं को सताती है, इसे पागल खाने बेज़ो अरे चुप, बूद निखे, पागल खाने बेज़ेंगे तेरे अम्मा को, जिसने तेरे जैसा पागल पैठा पाइदा किया है क्या किया है? पैदा किया है अब जाता है यद्दू एक उल्टे हाथा रहे हैं तुर्गा ये लोग मुझे सताते हैं आने चाची तू क्यों बाहर निकलती है जब तुझे मालूम है कि बादमा शोक्रे तंग करते हैं अकर तुझे किसी चीज की जरूरत है मुझे बोल में लाकर तुझे पर नहीं मुझे लोग मुझे पागल समझ कर पत्थर मारते हैं तो ही है जो मुझे इंजानवरों से बचाती है इतले कि मैं जानती हूं कि मेरी चाची पागल नहीं है पागल तो ये सारे गाओं वाले हैं जो ये भी नहीं समझते ही जिस मा का एक लोधा बेटा उसे अके लिए छोड़े कर चले चाहे उसके हालत क्या होगी अरे ऐसा कभी हुआ है कौन मा अपने बच्चों को नहीं डाड़ती मैंने थोड़ा सा गुस्ता किया तो वो घर छोड़कर चला गया उसने ये भी नहीं सोचा कि मैं मैं उसके विना कैसे जिऊंगी मुझे बीज बरस हो गए उसे जूनते जूनते वो कब आएगा दूर्गा ये बस शहर से आई है इसमें मेरा बेटा राजू होगा मलगाती हो देखती हो उसे अरे चाचिप राजू हो पंजारा आज बस चांटो मैंने तुम्हारी बेटी दूर्गा को देखा काफी भीडी कठी थी और वो तमाशा दिखा रही थी बेवकूफ है जिद्धी है कहते हैं कि वो मेरा रुपया नहीं लेगे क्योंके ये पात की कमाई है और खुछ सड़तों पर भीक मानकर गुजारा कर रहे हैं मरने दो उनके किस्प्रक में यही लिखा है तो मैं क्या कर रहता हूं जो तुम खाना खा लो तुम नहीं खाओगे नहीं मुझे भूख नहीं है भूखे पेट ये लड़ाई कैसे लड़ोगे बन जारा ना तो हमारे पास आने जाने का कोई सादन है ना खानी के लिए कुछ है और नहीं हत्यार है मैंने उसका इंतजाम कर लिया है मैंने सोच लिया है आज रात को हम ठाक और धरमपाल सिंध के गाउं में जाएंगे सब ठीक है हाँ सब ठीक है क्या प्यारी है तो लाखी फेक कर इदर आ जाओ मन्यारत तुम जेल से कब चूटे चूटा नहीं भाग कर आया हूँ तेरे मालक से बदला लेने के लिए चलो गोदाम भोलो गोदाम खोला तो मालक मुझे माल डालेंगे नहीं तुम मैं तुझे माल डालूँगा चलो चलो करें लोड़ियं बाहर निकलो तुम लोड़े बार निकालो तुम लोड़े बंजारा अमारी नौकरी चलिए गी आरे उस आरामजादे की नौकरी क्यों करते हो आराम खोरो आओ चलो फूरिया निकालो बोड़े ले चलो जल्दी जल्दी लाद दो सब बोडिया, मिकल्चलो झоловता। कई कास यह कैसे हो सकता है बन्जारा तो भी जेल में मालिक मैं आपके चड़ों की सववन खाके कहता हूं वह बन्जारा ही था मैंने अपनी आँखों से देखा जी यह बन्जारा जेल से छूटा कैसे उसके सजा तो भी बाकी वो जेल से भागाया है अगर बन्जारा वाकी जेल से फरार हो गया तो हमारे लिए बहुत खत्रा बन सकता है उसका इंजाम करना हो गया मुझी जी एक काम कीजिए शेयर से फौरण बेनोत को बलवाई और उससे कही कि आते वक्त साथ मैं ऐसे लोगों को लेकर आए जो जाएगा और कानून के लाठी हम तक पहुंचेगे भी नहीं कि तुम क्या कह रहे है नंदनी मैं ठीक कह रही है दुर्गा तेरे बाबा की जान खत्री में है इसी बात को मुझे डरता मैंने बाबा को बहुत समझाया लेकिन मूने ही माने और वो गलत रास से पस्तर पड़े मगर तेरे बाबा ने ऐसा क्यों किया मिंदनी तो मेरे बश्पन की सहली है मेरे तुझे सहली से जादा बेहन समझाया है मैं तुस्छे जूटी बोलंगी कल रात बाबा आये थे और वो क्या रहे थे उन्हें गलत रास्ते पर चलने के लिए तेरे पिता जी ने मजबूर किय मेरे है, मेरे पिताजी ने हाँ, वो कह रहे थे तेरे पिताजी ने जूटी कवाय के पल पर उन्हे जेल विजवा दिया था इतलियों उनसे बदला लेने के लिए बाबा ने ये राष्त-अपनाया में कि आप बात करती है नंदरी हम और बंजाला को भूल जाए हम ठाको धर्मपाल सिंग या इसके सामने सारा जमाना सर चुकाता है उस दो कोड़ी की गुलाम की ये मजाल कि हमारे खिलाब बगावत की आवाद उठाए लेकिन पिताजी पहले गल्ती आपकी हमारी किताब में गलत प्रवाद करने के कोई जरूत नहीं तुम्हें लेकिन फिर भी भाजी जाएंसे भाईया है आव विनुद हाई नंदनी जाहो ऐसे तुछ नहीं जरह नाराज है विनुद ये कि लोगों पकड़ाय हो ये तो शकल से चूरुचे के लग रहे हैं क्या बात करते हो भाईया इन कातलों के कातिल हैं जब तक किसी का खून ना कर ले इंसालों को खाना आजम नहीं होता है फाकुर सहाब काने सरकार मैं हूँ आपका खानदानी अज्जाम हजामत लाल उस तरह पूरी ताबन लगा के ये बेवक्त कैसे आना हुआ आपका बुरा वक्त बेख क्या बता बेख किजिए जबान आपकी है जबान आपकी है मैं आपका हूँ कतर भीजिए मगर सरकार ये बात मेरी समझ में नहीं आई ये सुना था कि लोग घोरे बेचकर सोजाते हैं मगर आप जागे हुए आपकर भि काउड़े वहीं जो आपके थे मैंने देखा उन घोड़ों को कुछ लोगक लिए वे चल एए घौद घौद गनुट मेरा गला है व offerषी नहीं है जिसको आपने अपने सीसे में सब्सक्रार अभाद के यह दिआ है मेरा गला चोड़ी दिम्सी बें दॉड़िया जोड़े fa जानते होंगे राइपूर वाले उनके भाई के लड़के का मुंडन था अब मुंडन हो और मुझे न बुलाएं बुलावा आया मैंने कहा क्यों नहीं जाएंगे जरूर जाएंगे कहची की रफ्तार से सरकार में चल पड़ा शकाग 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 चला जा रहा था वक्त होगा दस बज़े होंगे नहीं नहीं साले दस बज़े का वक्त था ग्यारा बज़े थे सूरजास अब बोले का कि नहीं तरकार मुझे कहानी सिलसले वार सुनाने की आदत है आप बीच में वार ना कीजे सिलसला तूट जाता है अहां तो हुआ यूँ के बीच में मुझे पंडित धुर्पत धमाल जी मिल गए मुझे कहने लगे कि मैं भी साथ चलू एक से भले दो दो से भले चार मंजिल अपनी द मेरा काम और प्यास बोले मेरा काम अगर तुने बात ने बताई तो फिर गोली मारना मेरा काम नहीं अरे सरकार गोली मत मारियेगा ले दे के जमाने में एक ही तीस रह गया हूँ वरना इस तरह का उस तरह कौन चलाएगा आपकी हजामत कौन बनाएगा सरकार बताता है के नह तुम अपने आदमें को लेकर फोन काली घाटी की तरफ चला जाओ नहीं भईया नहीं बंजारा दो अब तक भाग कर बता नहीं कहां तक चला गया होगा लेकिन आप फिकर मत कीजिए मैं दुश्मन को दुश्मन के अथियार से मारूंगा क्या मत्तब मैं आस पास के गाउं में बंजारा के नाम का ऐसा आतंग फैला दूगा कि पुलिस शिकारी कुट्थों की तरह उसकी पीछे पर जाएगी वहाँ पुझ पर छोड़ दीजिए ज़दा होश्यारी की तो अप्री जान से हाथ तो बेड़ोगे अलूग उठाओ घर में चुक कुछ भी है चुप चाप सामने लाप इसा पुरे पास कुछ भी रही पंजारा यह जूड बोलता है लख तो है तुझे अपनी जान क्यारी नहीं आपको पूरा विश्वास है कि आपके घर में डाका पंजारा नहीं डाला है और कौन हो सकता है इंस्पेक्टर साहब अब आप मान लीजे के बंजारा डाकू बन चुका है और अगर आपने बहुत जल्द उसके खिलाफ को पदम नहीं उठाया तो वो हम सब को लूट लूट के खोगला कर देगा क्यूंके उसकी सबान को दौलत का खून लग चुका है आपके साहब मुझे आपके साथ बड़ी हमद्दी है जब मुझे पता चला कि आपके साथ यह वाका गुजरा है तो मैं खुद दौलत और आपके घर गया है आप जैसे दोस्तों से मुझे यही उमीद थी बैठी ना तो इंस्पेक्टर साहब उस इंसानित की हड़ियां चबा-चबा कर खाने वाले बदमाच बंजारा के लिए अपने क्या किये जो कुछ हमारे अक्तियार में हम करेंगे हम अपनी सारी ताकत लगा देंगे हम आपको यकीन दिलाते हैं कि बंजारा को हम जल्द से जल्द गृफतार करेंगे यह उताओ आपको यद्यार करना शब्रक कार पार राभाफ़ देख़ा जो लिए आतकते हैं तक लिए जोरो हम प्रेशितर देखने थागे ढ़ें प्रेशितर कार थिल्द सायर देख़रए कुछिए कुछी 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 क्णुश्टौक। राजू, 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 मेरे बेचे, मेरे बेचे, राजू! कहा चला गया थारे इतने बरस, तुझे जरा भी ख्यार नहीं आया, कि तेरे बगेर, तेरे माँ का क्या हाल हुआ होगा, मैं हर रोज, यहां आने वाली बस पर, तेरा इंतजार करती थी, लोग, लोग मुझे पागल समझ कर पत्तर मारते थे राजू, बस मापस, अब तो मैं जोड़कर कहीं हो न, अब team HO Zuckerberg कहीं न जाएगा न, बेटा, ना कहीं न हीं जाओंगा, तुम्हरे पास रहूँगा, तम्हारीं सेवा करूँ आजू, बेता, कोई कहता था थियर तु फोज में चला गया हैा मा, फोज में जेयने लिए आप सबको इस छोटी सी कराकर का सलाम, बचलोग, सालिया बचाओ, अब मैं आपके सामने, तूले मटकाऊंगी भाईयो बेहनो, अब मैं आपकी, बाहू में आजाऊंगी हाँ तो मैं कह रहे थी भाईयोग, अब मैं आपके, इस तर की जीनत बन जाऊंगी बहुत नीकी, अपनी मा बेहन से जाकर ऐसे बात कर बुटी आदे शर्म नहीं आती, बच्छों का मारते हुए लानत है, शकल सूरत से मर्द दिखने के बावजूद, जन्खो जैसी हरकत करते हम अबे मू सम्हाल के बात कर, जानता नहीं किस से बात कर रहा है मर्दों की खाल उड़े हुए ना मर्दों से क्या बोला बे? जो तूने सुना बे तेरी तो फाइट का ये तरीका बहुत पुराना हो गया, पोकल पहलवान नया तरीका मैं सिखाँ ये कौन है चाची? अबे, ये मेरा विकार राजू मैं कहती थी ना हो ज़रूर आएगा, देश्क आगया है आगया है, आगया है, आगया है ना इस काम की जमीन पर आज तक किसी ने हमारे आदमियों की तरफ आग उठाकर नहीं देखा और तुमने हाथ उठा दिया, बानो तुम मैं कौन हूँ ये बाद में बताऊंगा, पहले ये बताओ, ये तमाम कुत्ते तुम्हारे हैं ये मेरे आदमिय हैं अपने इन आवारा कुत्तों के गले में शराफत का पट्टा बांद कर अपने घर में रखा करो अगर आज के बाद इन में से किसी ने किसी लड़की के तरफ आख उठा कर देखा, तो उसकी आखे निगाल कर रख दूँगा, इस इस माइ फॉस्ट और लास्ट वर्निंग तु यू, और ब्लड़ी इस स्ट्रेट डॉक्स, इग मैं पॉंट? अरे वा, साला अंगरी से भी बोलता है, कहान है ये? अगली का बेटा है, अभी अभी शहर से आया है, राजू, मोहत धोले, मैं तेरे लिए खाना बनाती हूँ, चाची, कुछ बनने की जरूरत नहीं, मैं खाना लेकर आई हूँ, ये लो, अरे, तो ने क्यों तकलिफ की, मै बच्पन का साथ है, कब का साथ है? बच्पन का साथ है, राजू, ये दूरगा है, इतनी छोटी सी थी ना, तब से मेरी सेवा करती चरी आई, पूरे गाव में इस ये अच्छी लड़की नहीं मिले गया, वो तुम नजर आ रहा है, मागर चाची का दुख तुमें नजर न एक दिन चाची से जगड़ा करके घर चोड़ सर चले गए थे, चला गया था, कहा गय थे, कहा गय था, मिलिटरी भी गय था, मिलिटरी भी गय था, अब वापस कब जाओगे? वापस नहीं जाओंगा, मैने नोगरी छोड़ दिये, छोड़ दी? बहुत अच्छा काम करो क्या करो अपनी सेवा अपनी बहु से करवाओंगी राजू मैंने कब से सोच के रखा है जब तू वापस आएगा तो दुर्गा से तेरी शादी कर दूगी क्यों दूर्गा राजू तुझे पसंद ने ना क्या चाची क्या बात कर रहे तुछ आर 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 शर्मादी! मेरा संग मिला अंग अंग खिला ये जीवन जीवन लगने लगा तेरे आने से मुस्पुराने से तुझे शूगे जो तुझे शूगे जो पपनाई तो तन चंद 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 लगने लगा तेरे आने से मुस्पुराने से तेरे आने से मुस्पुराने से प्यार जिजिना है इस रमाने में प्यार जितना है इस रमाने में तेरी आवी में लेकर आया है जैसे सहरा में जुमता अदल मेरी दुनों में रहते तो आया है बन के खलिया, बन के खलिया, खिर खलिया, ये आंसा बन लहने लगा तेरे आने रे, मुदुरानी रे, तेरे आने रे, मुदुरानी रे मेरी नेनों मेरी तेरी सूरत है, ये मंदिर मेरी तो ए लोरत है मेरे जीवन का तुभी अर्मा है मेरे जी नी तुभी तो सूरत है कोई अजाना कोई अजाना कोई अजाना मुझे आजन साजन लगने लगा तेरे आने से मुस्कुरानी से तुझे चुगे जो तुझे चुगे जो कब नाई तो तन चंगन लगने लगा तेरे आने मुझूरानी से अजामत लाल हाँ सocyla वो लड़की कौन है सरकार यह तो पुत्ला है अब है मैं इसकी नहीं उसकी बात कर रहा हूं किसकी कर रहे हैं वो जो तमाशे में थी वो तो दुर्गा है सरकार है है क्या नाशती है क्या लाजबाब बतन है ऐसा लग रहा था कि जैसे संग्र मर्मल का तराशा हुआ चलता फिरता ताज महल हो एक शेहन शाहने बन वाके हसी ताज महल हम खरीबों की हजामत का उड़ाया है मजाक अबे मजाक नहीं मैं सच कह रहा हूँ जब वो नाच रही थी तो ऐसा लग रहा था कि जिस सीना चीर कर विलकी स्टेज पर उचल उचल कर नाच रही हो अबे यो गदे मैं तुछ से पूछ रहा हूँ कुछ तजाबते मैं गधा ही अच्छा हूँ सरकार साबुन लगा के हमारे यहां इधर उधर तांग जाद करने वाले को कुटा कहते हैं अबे क्या कह रहा है मैंने बज़र्गों की मिसाल कही है आपसे अरे बज़र्गों को मार गॉली मेरी बास सुन सुनाइए बस एक बार उस लड़की को मैंने फामास पर लेया किसलिए अबे उसका मुझरा मुझरा करवाएंगे और बाकी का काम तुसम मुझ पर छोड़ दे सरकार हम हजाम जरूर है लेकिन दलाल नहीं है अबे इसमें धलाली क्या बात है मैं तो तुझे अपना अन्मी समझ के कह रहा था और फिर बात तेरा मूझ तरों से बर दूगा हजामत लाल से तुम्हारे ये खुट तल उस तरे हजम नहीं होंगे मैं जा रहा हूँ साबन लगा के हजामत खुट कर लेना अब तो मैं आऊंगा तुम्हारे क्रिया करम पर ही तेरी दूप शीशा हो या दिल तूट जाता है मगर ये हजामत लाल का शीशा है तूट फूट पुरूफ कभी चाओं कभी धूप कभी जाओं कभी धूप कभी धूप कि मगर तुम नहीं कुछ काम था नंदी कर पर आए थि अमारे गर नहीं कर पर कर दो के मंगनी है न तो इसने मा को बुलाया हो गए नहीं नहीं वो पूच रहे थे कि हमारे मंगनी कब होगी ओ तुम्हारी मंगनी हमारी मंगनी ओ यानि तुम्हारी और मेरी हमारी उसमें क्या है दुर्गा थोड़ा प्राब्लम है जब मैं मिलिटरी में था न तो एक बार जखमी हो गया था और शहर के जिस हस्पदाल में मुझे भरती किया गया था वहाँ एक नर्स थी जो बला की खुब्सूरत है और जब वह हस्ती है न तो उसके मुझे फूल जड़ते है उसकी आखे इतनी सुन्दर है जील से भी गहरी नीली और उसकी जुल्फे जो है न घटाउसे भी ज़्यादा काली है क्या है काली उनकी मेरी बला से और जब वह चलती है न नागिन की तरह बल खाती इटलाती अगर तुम उस चुड़ेल को यहां लेकर आए जी तो मैं उसके नीली आंखे काली कर दूगी क्या कर दूगी काली अगर उसने जुल्फे बिकराने के कोशिश की तो मैं उसकी चोटी काटकर हाथ में दे दूगी अगर उसने नागिन की तरह बनखा कर चलने की कोशिश की तो मैं उसकी टांगे तोड़ दूगी क्या तोड़ दूगी टांगे तोड़ दूगी एक बात कान खोल कर सुलो तुम्हारी शादी अगर होगी तु सिर्फ मेरे साथ होगी, समझे क्या हुआ दुर्गा, ठेर तो दुर्गा ठीक कहती है बेटा, इससे शादी करके तु बहुत सुखी हो जाएगा बड़ी हिम्मत वाली है, सडकों कर नाज गा कर अपने भाई बहन और मा का पेट पालती है जब इसका बाप जेल से भाग कर आया, तो उसके साथ जाने से साथ मना कर दिया कह दिया, कि वापस जेल चला जा और सदा पूरी करके वापस आ पास मा, यह बढ़ी इसा साथा करवा ही किस ने थी यही धरंपाल ने उसी से बदला लेने के लिए वह जेल से भागा था तो फिर बढ़ी ने पास के गवह में डागा क्यो डाला मैं नहीं मानती, बहुして आद्मी हैहीं नहीं और ये धरमपाल और उसका भाई ये लोग कैसे आदमी है महालुचे और कप्ती लोग है बंजारा को बर्बाद करने में उनी का हाथ है बेटा कर दो कि अधाई है अधाई हो बनाई हो ये वे आपको ये अधाई हो अधाय के अधाया है है अधाया ये दॉंड़ा तब जाग पढ़ाना हुला कर दिया तुर्गा तू यहां क्या कर रही है यह मेरी तहली नंगनी का घर है आज उसकी मंगनी है इस खुशी की मौके पर खुनकराबा मत करो बापस चले जाओ बाबा नहीं बेटी आज मैं धरम पाल की तरपती हुई लाश देखे बिना यहां से नहीं जाने वाला तुम्हारी दुश्मिनी धरम पाल से हैं उसकी बेटी से नहीं तुम्हें तो कहां करते थे कि गाउं के बेटी सबके बेटी होती है आज उसी बेटी को आश्रवा देकर अपने धरम का पालन करो यहां से चले जाओ नहीं बेटी मैंने कसम खाई है कि इस पापी को खत्म करके यहां के गरीब और मासूम लोगों को हमेशा हमेशा के लिए इसके जल्मों से आजाद करवा दूँगा काम सरकार का सरकार इंबाबा उसे मारकर तुमके रासी पर चड जा हो मुझे उसकी परवा नहीं तु हड जा सामने सब्सठाद kijken यह में सब करना है तोो पहले यह गो़ी नहीं मेरे सिने में दाग मोगी उसके बाद मेरी लाष को रोनते होए तुम अंधर जा सकते हो आप बाप बेटी का नाटक बहुत अच्छा चल रहा है, चलने दो इसे, जो काम हमारे साथ ही गोलियां चला कर नहीं कर सके, ये लड़की सिर्फ सबान चला कर कर रही है, जिस मत कर दुर्गाव, अपने बाप की बात मांचा, इस पद तुम बाप नहीं, एक डाको बन कर आये ठीक है, आज तो चला जाता हूँ, लेकिन ये जादा दिन मेरे हाथों से नहीं बस सकेगा चलो चलो गिरिफ्तार कर लएंट सबको इंस्पेक्टर साफ, आप देकार में क्यों हम लोगों का परिश्टान करने आये हैं, हमेरे कसूर क्या है कल रात तुमने बंजारा को ठाकर दरमपाल सिंग की हवेलीब डाका डालने के लिए नहीं भूलाएं था या आप क्या कह रहें इंस्पेक्टर साफ, मेरे तो बलके बाबा को वहां से बापस जाने के लिए मजपूर किया था वाँ, तो बंजारा वापस लोटकर कहांगे, बल मुझे तुम लोग ऐसे नहीं बताओ, देखते क्या हूँ, सब को खसीर के साने ले चलो भी बत्तों को ख़ड़ दो लापस, चला चला, जया का कि बत्तों को ख़ड़ देना बत्तों को चलाओ जसबस्ती में आप जैसे सब इंस्पेक्टर और पोलीस वाले मौझूद हो, वहां लोटे रहे और डाकों के क्या जरूएट है आपको इतनी भी तमीज नहीं कि और तो और बच्चों के साथ कैसे पेश आया जाता है तुम कान होते हैं मुझे बूचने वाले हूँ तो एक फौजी लेकिन पुलिस के काईदे कानून और मर्यादा से अच्छी तरह वाकिफ हो आपके पस ग्रफतारी का वारंट है यहां मेरा हुक्म ही वारंट है मुझे किसी की वारंट के जरूद नहीं जरूरत है जनाब हुकम मदालत का चलता है पुलीस उस पर सिर्फ अमल करती है तुम्हारा बनाय हूँ कानून हैं नहीं चलता वारंट लेकर आओ वरना इन्हें ग्रफतार काना दूर तुम इन्हें हाथ तक नहीं लगा सकोगे तो मुझे कानून सिखाने आये हो चले जाओ यहां से वरना इनके साथ साथ में तुम्हें भी अंदर का छोटे बाबू पिस्तॉल तो मेरे पास भी है जितनी देर में तुम एक गोली चलाओगे उतनी देर में मैं छे गोलियां चलाकर इस पिस्तॉल को साफ करके इतमे नान के साथ खड़ा भी हो जाओगा विश्रास नहों तो एक ट्रायल हो जाओगा ठीक है अभी तुम्हें जा रहा हूँ लेकिन एक बात याद रखना इन लोगों को तो तुमने बचा लिया लेकिन अपने आपको नहीं बचा सबोगी मैं तुमें अंदर करके रहूँगा चलाओ गेता तुमने आज मुझ परो मेरे पच्चोपन बहुत बड़ा आहसान किया है आहसान कैसा माजी मैं आहसान करने नहीं बलकि इनसान के भेस में छुपे हुए जानवरों को इनसान बनाने आया हूँ जमाना बहुत खराब होता जा रहा माजी लेकिन आप फिकर मत कीजिए वो अब यहां दुबारा आने कि कभी हिम्मत नहीं करेगा क्या लता हुआ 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 है उपरी नदिया प्यार की जले की मारा तोड़े सब घर रिष्टा तोड़े के मैंने तुझे से लिया दिल जोड़े कोई मत मिला ना ऐसा कोई मत मिला ना ऐसा पासा जवान तेरे थैसा मेरी तोड़ी जवारी जवानी हुई तेरे दिवानी जवानी तेरे ना करदी तेरे ना करदी तेरे ना करदी जवारी जवानी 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 मेरे ना करदी जवानी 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 करदी कर दोडिए जशनिया वियामे जगे यारदिया में जागे जशनिया वियुकुण है यह जिल टे कि देनी सुने कि प्यार जिया वियामे जागे कि यार किसी ते कब हो जाए यार किसी ते कब हो जाए ये कोई ना जाने सुरत खंजानी हो फिर भी दिल को दिल पैठाने कि ये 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 य हुआ हुआ है हुआ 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 है जिसकी महभूबा हो उसकी तिश्मत क्यागे जिसको पाके दिल दीवाना तिश्मत क्या भागे हुआ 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 हु कोई मत मिला ना ऐसा चाटा जवान तरे जवानी तरे जवानी तरे नाम कर दी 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 तर पर शुक्तिसाब मेरा तो शर्म के मारे सर शुका जा रहा है। एक आदमी खुले आम इस गाउं की इजट को अपने पैरें तो ले रौंद रहा है और उसको रोकने वाला कोई भी नहीं। ये कौन है शाकुर सहाब किसकी बात कर रहा है यार। वही राजू की बात कर रहा हूं और किसकी कर रहा हूं। वह तो लगता है शेर से गंदे चरासीम पहलाने के लिए यहां पर आया है। यहां सारी जिंदगी गुजर गई। किसी औरत के सब निगा उठा कर नहीं देखा। और वह कमीना बेखरत खुले आम एक लड़की हाथ में हाथ डाले घूम रहा है और उसको रुकने वाला कोई नहीं। दिल करता अपने आखों में बोलिया मालू या किसी जहर के ताला में कूच के मर जाओ। इस घिणोंने मंदर को देखने के माद यहां की बोव बेटियु पर क्मपर प्जों प्रबेंगा बच्चों पर क्याा सर पडेगा। क्या य संण आपर भी रिवॉलवर तानольно ली थी क्या य बात चाही है। कमाल है कितनी बेशरमी से आप जी हां बोल रहे हैं? एक मामूली खुंडे की इतनी हमत क्या आप जैसे इंस्पेक्टर के सामने रिवाल्व और तान के खड़ा हो जाए और आप उसे कुछ भूल तक ना सके इंस्पेक्टर साथ अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो कुछ देर के लिए अपनी ये वर्दी मुझे उधार दे दीजिए मैं उसके बाद जाओंगा उस हराम के ढखन को पहले जापड लाओंगा फिर उसे पूछूँगा कि तू रिवारल लाया कहां से तेरे पास लाइसन्स है इसका सर शुकाने से काम नहीं चलेगा इंस्पेक्टर साहब ये बुरे वक्त के आसार हैं अगर सही वक्त पर उस गुंडे को लगाम न लगाई गई तो आपके वर्दी छिंजाएगी और हमारी जमीनदारी छिंजाएगी और इस सर जमीन पर गुंडों की हुकुमत बन जाएगी नहीं जाकुर साहब मैं ऐसा वक्त आने नहीं दूँगा बल्कि उससे पहले मैं अस कमीनी को गृफतार कर लूँगा और उसके साथ उसकी माशू का बुर्गा को भी सारे घर की तराशी ले जाओ ज़ल्दी जाओ अरे अरे ये क्या कर रही आप लोग बुढ़ बुढ़िया तेरा बेटा कहा है वो तो शहर गया हुआ है अच्छा मेरे ड़र से शहर बाग गया उसकी पिसाल कहा है वो तो मुझे नहीं मालूम अब ही मालूम पड़ जाएगा पिसाल मिली? कुथ नहीं मिला सर सुन बुढ़िया जैसे तुहारा बेटा शहर से वापस आएगा उसको कहना फॉरं थाने में रेपोर्ट करे लगर क्यों हमसे सवाज नहीं पूछते एक बात कान खोल कर सुन ले अगर वो फॉरं थाने नहीं पहुंचा तो मैं तुम दोनों को अंदर कर दूँगा समलें चलो क्या बात है इंस्पेक्टर साब तुमने गाओं की शांती भंग करके तैवार के दिन गाओं में दंगा फसाद फैलाया इसलिए तुम्हें ग्रिफतार किया जाता है नहीं साब आपको जरूर कोई जलत फैमी हुई है मेरी बेटी भला क्या दंगा फसाद करेगी वामोश ये कई बार मेरे आज से बच चुकी है लिगना आज नहीं बच पाएगी आज मैंसे ग्रिफतार करके ही जाओंगा मेरी ग्रिफतारी का वारंट है आपके पास अच्छा तुस बदमाश फोजी ने तुम्हे भी खानौन की जबान सिखा दी मैं दिखाता हूँ तुम्हें वारंट पुलिस सेशन चाहिए चलाओ अच्छा शर्म और जिल्लत का खायल तुम्हें अब आए ये सारी बातें तुम्हारी बेटी को जुम करने से पहले सोची चाहिए थी संजीम नहीं साथ, सुर्गा शुटियाए शुटियाए मा, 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 सुर्गा अरे क्या हुआ, क्या हुआ अरे, है, आरे मुचसाब, मैं बेक असर हु, मैं आपके हाँ चोड़ती हूँ, मुझे छोड़ती थी तो आप तुझे शर्म आ रही है ताकू का साथ देते तुझे शर्म ने आई उस लफंगे के साथ पाहों में बाहें डालके खुले आम नास ते तुझे शर्म ने आई उने फाले लोगों के साथ दंगा फसाद करते तुझे शर्म ने आई दंगा फसाद मेरे नहीं किया उन लोग ने किया था और चिन लोगों का आप बोला बला समझ रहे हैं वो नीच गुंडे और पदमाश है साली जवान लडाती है रात बर यहां सड़ेगी तो दिमाग ठिकाने आजाएगा रात बर नहीं एक अखेले लड़गी को रात बर बंद केसे रख सकते हैं यह जुम है यह तो कुछ नहीं कल सुबा जब मैं तुम्हें शहर की जेल बेजूँगा तो ना जाने वहां तुम् एसमाओ, मिसम उत कि gew entries मेरे ák रम कर जाएगाे यहे! मेरे चोड़े चोड़े बांब Advent byर मुर्स का जाएगा मुझे चोडे जिए जिए मुझे करचाने जिए... contenido मुझे हुझे जिए करचाने जिए... मुझे चोडे। मुझे चोडे जिए... दोसके प्लुल से यह दिने फटी है. झाल झाल अरे विनोद बाबू आप इस वक्त कैसे तकलीफ की मुझे बला लिया होता इंस्पेक्टर साहब मुझे बदा चला कि आपने गाउं के गरीब लड़की को अंदर बंद कर रखा है यह सरसर बे इंसाफी है गरीब अपर जल्म है इंस्पेक्टर साहब यह क्या कह रही ठाकुर साहब आपके लोगों के साथ तो इस ने जगड़ा किया है और फो मेरे लोगों के साथ जगड़ा किया तो हमारा अबद का मामला है हम घुरने पढ़ लेंगे लेकिन विलोद बाबू कानून भी तो कोई चीज है तो ठीक है इंस्पेक्टर साहब मैं इस लड़की की जमाना देता हूं और मैं वादा करता हूं कि जब कभी भी आपके कानून को इस लड़की की जरुत पड़ेगी मैं खुद इसे लेकर आउंगा ठीक है अगर आप कैसे हैं चो अबलदार चौड़ दोचिंग दुरगा दुरगा आप मुझे कहां ले जा रहे हैं मेरा घर तो इस तरफ है घबराओ माद दुरगा मुझे फार्म हाउस पर बहुत जरूरी काम है बस सिर्फ एक मिनट के लिए उसके बाद मैं तुम्हें फॉरण घर छोड़ देंगा अरे सुना तुम यहां लेरे में कब तक दिदार करोगी अंदर आजाओ ने ने मैं यही ठीक हूँ अभी चलते हैं आओ कि आओ कि अ कि अ कि अ हाओ दुर्गा अरे दुर्गा ढरो मत यह तो सब अपने ही दोस्त हैं शहर्ट से आए हैं शिकार केलने के लिए बस थोड़ी देर इंसे मिलें और फिर उसके बाद हम चलते हैं क्या बात है जीओ विनोद बाबू जीओ नजर के गंदे जरूर हो मगर वादे के पक्के हो आखिर इस बुज़ड़ी को इस महफिल में ले ही आए क्या बाबू अरे क्या बताऊं दुर्गा जबसे मैंने तुम्हें थिरक थिरक नाच्टे दिखाए ना तब से मेरा मन मचलना है तुम्हारा मुझना देखने का किन्स बाबू मैं ऐसे वेसी लड़की नहीं हूँ तमाशा जरूर करती हूँ मगर अपनी इज़ड में बेशती हूँ अरे जाती कहा है देख जेल की पथरीली जमीन पर लेटिंग की बज़ा है इन बाहों में आचा प्लामाज आएगा साली में शरावत दिखा रहा हूँ और तुम नगरे दिखा दिया रही है मैं आखरी बार पूछता हूँ तू ना जगी है नाई एक मुश्पूर लड़की की इज़्द से इस तरह मत के लिए मुश्पूरतारस का यह मुझे मुझे छोड़ दो अरे दुर्गा हाथ क्यों जोड़ती है तुम हमारा कहना मान जाओ उसके बदले में हम तुम माला अबाल कर देंगे जिंदगी बार रैश करती रहोगी नहीं मिनुद बाबू मैं नंदनी के से हिली हूँ मैं भी आपकी पेची और ब्रहन के समान हूँ क्या कहा अपना मुकावला नंदनी के साथ करती है दुर्गा इन हाथों में पिस्टाल अच्छी लगती लाओ फागे मत बढ़ परना गोली मार दूंगे अरे गोली मारने के क्या जरूरत है तुम हमें आख मार दो हम पैसी मरताएंगे लादा मुझे दो में एकतिया रुप जा अरे लादा रुप जाए मार्दा क्या वादा सुपकर उटमे तो फिर्ट सुह इस तेरे हाथ में क्या है चल दिया है लिकल सुलूमा मुना मुना चल दो उडू बात क्या है बेटी बता तो सही बात मैं बताओंगे माँ पहले निकल चलो यहां से जल्दी चलो बाग कर कहां जाओगे तुम लोग मेरे भाई का खून इतना सस्ता नहीं है जिसे बाग कर दुनिया के किसी कोने में भी तुम आराम का साथ हो चाकुरसाब मेरे बाद दूसरी आपके भाइने मेरे इज़द से केल लेगे खूश्च किती तुम भीक मंगो की इज़द हो दिक यह। हाद कर छाद लोग मैं लोग मादो लोग मैं रृकलो चाकुरसाब में आपके हाँ सरदी हू, मेरे जान लेलीचे तेरी चान कैसे ले लूँ तुझको और तेरी मा को तो अब जिन्दा रहना है और जिन हादों से तुन्हेरे भाई का खून आया है उन हादों का वह अशर करूंगा कि जिन्दर की पिर उन आथों को पहला कर मौत की बेक मांगती रहेगी और मौत तरह करीबाने से इंकार तुझे जनम देने वाली तेरी मा भी शायद इसलिए जन्दी मर गई कि कहीं तूसकी नजरों के साम नहीं अपनी बेटी के साम मुख्याला न करें प्र नहीं परी मेद टूसरा किन नहीं! कर दो कंदे खड़ा को कर दो अचिन कर दो कर दो कर दो हुआ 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 हु कि घग कर दी में उच से लूओ से बंख कुछी भूर बध मुप झाणि से Evol击 ! क्रूट फृ ingredient तुर्गा, तु यहा कैसे आये, ये तेरह क्या हाल है, कौनपे बोलो बाब, बाब, कुरुडे मुनन, कुरुाण क्या सुनी कोester, सब को मार डाला थृ objects सब को मार डाला किसिने मार डाला, एलो इसिने मारा मेरे बैच्यों को ध़र ऑल बल परिया काका, मुझे ठाकुर के आदमियों और इन पुलिस वालों का बिलकुल विश्वास नहीं अरे जुलुम की हद हो गई, लगता है अब ये बड़े लोग और ये कानून के रखवाले हम गरीबों को जिन्दा तक नहीं रहने देंगे अरे बेटा, आप तो यहां रहना पाप हो गया है पाप, आज दुरुगा पे बीती है, कल किसी और पे बीतेगी कैसे बेदर्दिस से बच्चों को मारा है, उनका तो क्यों नाम लेवा तक नहीं रहा बंजारा को इस बात का पता चला की नहीं अरे बेटा, अगर उसे पता चल गया होता, तो उसने ठाकुर की हवेली की इंट से इंट ना बजा दी होती मगर तुम यह कैसे कह सकते हो, कि ये काम ठाकुर या उसके आदमों ने किया अरे भाईया, और कौन करेगा, बंजारा उसके बच्चों से किसका वैर था तो आगए तुम, मैं बड़ी बेचैनी से तुमारा इंतजार कर रहा था पुलीस अगर बेचैन होने लगी, तो फिर जानता होगा, क्या होगा तुम असखोनी दुरुगा के साथी हो, इमाती हो, वो पिस्ताल कहा है जो हसें, तुम मुझे दिखा रहे थे यदाव, गरिफतार कर लो इसी गरिफतार करने से पहले, इसका लाइसेंस नहीं देखेंगे आप चोरो चके, लफंगों के पास राशन कार्ड नहीं होता, तो पिस्ताल का लाइसेंस कहां से आएगा अगर इतराज न हो, तो इस कागस पर नज़र डाल लेजी क्या है इसमें, दियाजी साब का ख़त, एडिशन सुपरेंटिरिंडर पुलीस मिस्सर राज, सर, आप, आपको यहाँ स्पेशल ज्यूटी पे भीजाएं, जी हाँ, और आप लोग यहाँ बैठ कर पुलीस के नाम पर जो चारचान लगा रहें, मैं उसकी तफ्तीश करने आ बंजारा के बारे में कुछ पता चला, नहीं, दुर्गा का क्या हुआ, सर उसने तीन होन किये, और फरार हो गई है, और दुर्गा के घर वाले, वो कैसे मारे गए, उस बारे में कुछ नहीं मालूम, फिर क्या मालूम है आप लोगों को, यही जिम्मेदारी निभा रहें आ मैसर सिना, यह देखने में सिर्फ कपड़े की वर्दी है, मगर इसके जिम्मेदारियों का बोज पहार के वजन से भी जादा है, अगर उठाने की हिम्मत है, तो इसे पहने रही है, वाना उतार के कोई और काम का लिजिए, बैतर होगा सर, दृगा ने जो खुनकी हैं उनके गवात मिल गए है, लेकर उसके खांदान के साथ जो कुछ भी हुआ है, उसका एक भी चश्मदीद गवा नहीं मिला, सर, जब तक दृगा खुद ना बताय, उसके खांदान के साथ क्या हुआ है, हम क्या कर सकते हैं? उसके घरवालों के लाशे का है? उस सरव है सर, आईए मैं कान्तिम संसकार मैं कारूगा राजू बेटा इन चिताओं की आग तो थोड़ी दिर बाद ठंडी हो जाएगी लेकिन इन गरीब गाउवालों के सीनों में जो आग लगी हुई है वो कब ठंडी होगी? काका, इस गाउं में एक भी आदमी ऐसा नहीं है जो इस घटना के बारे में मुझे सच सच बता सके और जब तक मुझे सुच्चाई का पता ने चल जाता मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, काका, कुछ नहीं कर सकता पता सच्चाई तो तुम्हें सिर्फ दुरुगा ही बता सकती है लेकिन दुरुगा कहा है? मेरा ख्याल है वो अपने बाबा बंजारा के पास चली गई होगी मगर उसका बाबा बंजारा कहा राता ये भी तो मुझे नहीं मारू सरकार, इस बारे में मैं जादा तो कुछ नहीं जानता मगर मैंने इतना जरूर सुना है कि अक्सर वो रामगर की घाकियों में देखा जाता है में राजा, तुछ नहीं में बहुत देर कर दी, मेरे सब कुछ परबाद हो गया, सब कुछ अरे लेकिन इसा हुआ कैसे, उस दिन तुम्हारे जाने के बाद, राद वही इंस्पेक्टर आया और मुझे, और मुझे जबर जस्ती ले जाकर, हवालाद में बंद कर दिया, मुझे बहुत गालिया दी पर रादी राद को, छोटा ठाकर आया, और मुझे वहांचे छोड़ा कर ले गया, लेकिन, लेकिन घर ले जाने के बचाए, अपने रोमत दुर्गा, रोमत, मुझे पूरी बाबताओ क्या हुआ, बोलो, पूरी बाबताओ पिनोद और उसके साथ थे, मुझे पर टूट पड़े, मैंने बहुत हाथ जोड़े, लेकिन वो नहीं माने, अपनी इसस बचाने के लिए, मैंने उस पर गोले चला थे, और वहां से सीधर घर भाग कर आ गए, मा और बच्चों को नेकर वहां से भागना चाहती थे, यह धर कितनी लोगों को मार डाला, मुझे खुश नहीं मालू, मुझे सिर्फ इतना याद है, उसके बाद में बागते रहे, सिर्फ बागते रहे, और वो लोग, शिकारी कुतों की तरह, मेरा पेचा करते रहे, बस दूगा, बस, जो बीच गया वो गुजर वाकल था, जो आ रहा ह जो रहे, भाए, वो आनेवाले कल है, हमें आनेवाले कल की फिकर करने, उसे समानना है, तुम्हें मेरे साथ चलना होगा, मैं तुम्हारे साथ हूना, उल्हे आदालत करपी टाकि मैं तुम्हें mmh, एंदेद दूश धाबिदर कर के गुणारों को सजा दिल्भा सकूं, हाद तुम चाहते हो कि तुम्हारे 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 तुम्हा या बेटी इसने तुजे नहीं बताया कि ये खुद एक पुलिस अफसर है क्या और तुम, और तुम क्या निकले, मुझसे जूट बोलते रहे, मुझे फरेद देते रहे, मेरा अर्मानों का मज़ाख उनाते रहे नहीं दुर्गा यह गलत है, तुम्हें तुम्हेरे बाबा के जेल से भागने के बाद, उनकी ग्रफतारी काम मुझे सौपा गया था मगर मुझे यह मालूम हो गया था कि तुम्हारे बाबा बेकोसूर है, इसी बात के पता लगाने में गाव में आया था, कि एक बेगुना को सजर दिलाने के पिचे किस का हाथ है, जब मुझे यह पता चला, कि धरमपाल उसका भाई इसलिक गुनागार है, तो मैं उनका मैं तुम्हार वच्ण देता हूँ, जब तक असली मुझरमों को पकरवा कर सजा दिलवा दूँ, मैं चैन्स नहीं बैटूँगा तो उसी दिना ना, जिस दिन तुम असली मुझरमों को पकर तर उने सजा दिलवाने में काम्याब हो जाओ, उस दिन हम बाप बेटी अपने आपको कानून के हवाले कर देंगे, उससे पहले कभी नहीं तुम तुम मुझे खलग मत समझो, काश मेरे तुम्हे गलत ना समझा होता, तु आज तुम मेरे परिवार की लावारे सलाशों का अंतिम संसकार किया है, इसलिए मैं तुम्हारे आथान के पोश्टले दपकिया हूँ तेकिन आइंदा अगर कभी मेरा या मेरी बेटी का पीछा करने की कोशिश की, मैं तुम्हारे इस आथान को भूल जाओंगा और तुम्हारे साथ भी वही सलुक करूँगा जो मुझे पुलिस वालों के साथ कसना चाहिए, बाबा मुझे पुलिस वालों को हमारे ठिकाने का पता चलकिया है, इसलिए जल्दी हमें ये जगा बदलेनी चाहिए, ठीक है तुम फिकर मत करो यार, मैं कुछी दिनों मैं उस आफिसर का तबादला करा दूँगा, तुम शराब प्यो, अरे प्यो यार शाबाश क्या ड्यूटी निभा रहा है, शरीर पे वर्दी और हाथ में शराब का ग्लास लिये, आप बदमाशों की मैफिल में बैटे हैं, अगर आप जैसे कानूं के रक्षक हों, तो लोगों कानूं पर से विश्वास उड़ चाहिए, उश्वास उड़ चाहिए तो सोजर रास्ते में दो-चार पैक शराब के मार ले, तुम्हें शराब होने चाहिए, तुम्हें इस खाकी वर्दी की हिसत की परवा भी नहीं की, ओ, मिस्टर, यह क्या चीखना चीखना लगा रखा है, यह मेरा घर है, कोई आपका पुलिस सेशन नहीं है, और आप इनको की हैसे से मैं तुम्हें होकम देता हूं, या भी और इसी वक्त अरमपाल को गरफतार कर, क्या, गरफतार, मुझे, ओँज्या चड़ा रखिये, जै होश में हूँ, आपने चड़ा रखिये, इसलिए आपको होश में लाने की कोशिच कर रहा हूं, सुना हैं तुम्हें तु तुम्हें अभी शायद पता नहीं कि धरंपाल की पहुंच कहां तक है मुझसे बात करने के लिए बड़े-बड़े MPs को अपने लेना पड़ता है और आज तुम मुझे हतकर नहीं लगवारे हो अच्छी बात है मैं तुमसे अपने बेज़ती का वो बड़ा लूँगा तो तुम सारी जिन्दगी खून के आंसूर होते रहोगे मुझे जई यह सरकार यह क्या सरकार आप फॉरन होम मिनिस्टर को फोन कीजिए और कहिएगा कि इस दो कौड़ी के पुलीस आफिसर ने हमारे साथ यह हरकत की है जी जी बिल्कु सरकार यह साथा तुम्हे बहुत महिंगा पड़ेगा आफिसर मैं सिर्फ सोदा करता हूँ धरम पाल सोदे का सस्तापन या महंगापन नहीं देखता बंकर देखता अच्छा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ ठाकुर साहब अभी तो तुम शर्मिंदा हो थोड़ी देर बाद तुम्हेरा यह ओफिसर शर्मिंदा नहीं दर आएगा पेखा तुम्हें जी सर वगर यह खबर आप तक इतनी जल्दी कैसे पहुचगे सर यह आप क्या रहे हैं सर यह आदमी खुनी है एक और इसक दो मासु बच्चों का अगर इसे छोड़ेगा तो पुलिस डिपार्टमेंट की आपकानूं की तवीर होगी सर जिसका मैं बेटा बन गया रहा हूँ वह मौकाई वारदात की चश्वदीत गवाँ है सर ठीक है हाँ घरामजादे जर्म का सुबूत मिटाने के लिए तुने एक बेगुना बेबस और बुड़ी औरत का खून करवा दिया मैंने किसी का खून नहीं करवाया है जूट बोलता है कुटे तो ने उसके जुबान हमेशा के लिए खामोश कर दी ताकि वो तेरे खिलाव गवाही न दे सके और तु फासी के तख्ते पचड़ने से बच चार लेकिन मैं तुझे जंदा नहीं जोड़ूँगा वही कानून तुम्हारे हाथ में तुम शरीमों को मार भी डाला तो तुम्हे पूछने वाला कौन है ना टक मत कर कुट जा हो रहा है यह पागर लोगर इस तरह लोगों पर हाथ उठाते हो सार आप नहीं जानते इसने इतनी जलीद और घटी हो जो इसे आओ मेरे साथ तुम अपने आपको कानून का महाफेश करते हो ऐसे यह होते हैं कानून का महाफेश अरे तूम अपने अपने ज़सा अगर ये बात जनता को मालूम हो गई तो हमारे डिपार्टमेंट के कितनी बद्दामी होगी जिस औरत मुझे अपने बेटे की तरफ पाला है जो दुर्गा के परिवार के कतल की चश्मदीत कवा थी इस कमीने उसका भी खुन करवाती है यह कब हुआ अभी थोड़ी दिर पहले मैं वहीं से आ रहा हूं सर तो इसे बूत मिला यह बहुत ही चालाक मुझे जर्म करता जाता और इसके निशान मिटाता जाता है आजसी देखो हमारे डिपार्टमेंट के भी कुछ मजबूरिया है तुम नहीं जानते इस शक्स की पहुच कहा कहा तक है जब तो कोई फुक्ता सुबूत ना मिल जाए तुम कोई ऐसा काम ने करना जिससे तुमारे के लिए पर कुछ दाग आए जाकुर साब जी आज जो भी हुआ उसके लिए मैं बहुत शर्मेंदा हूँ और आपको यकीन दिराता हूँ के हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से आएंदा कभी ऐसी गलती नहीं होगी आप घर जा सकते हैं बहुत बहुत शक्रिया जाकुर साब घबराने की कोई बात नहीं है इसे घर कभ ली जा सकता हूँ यही कोई एक आध हफते बात शुक्रिया विनोथ भया मैं उस तुर्गा की बच्ची को जिंदा नहीं छोड़ूगा नहीं नहीं विनोथ यह काम तेरा नहीं है यह काम मैं करूँगा उसे डूंकर मैं निकालूँगा आकाश पाता लेक कर दूंगा उसे खोज निकालूँगा दुनियमस का दूसरा ठीकाना है यह कहां सिर्फ एक ठीकाना है और वो है उसका बाब बन जारा दुर्गा यह क्या धरमपाल और उसके भाई से बदला लेने का रूप है बाबा तू, तू उससे बदला लेगी हाँ बाबा क्योंकि जो इंतकाम की जुआला तुमारे सेने में बढ़क रही है वोही जुआला मुझे भी बसं किये जारी और जर्टक में धरम पाला और उसके भाई को खतम नहीं कर देती यहाँ मुझे जलाती ही रहेगी नहीं बेटी नहीं मैं तुझे उस पापी के गंदे खून से हाथ रंगने नहीं दूगा अरे मैं तो इन हाथों में शादी की मेंदी लगी हुई देखना चाहता हूँ नहीं बाबा अब ये कभी नहीं होगा क्यों नहीं होगा मैं जल्दी ही एक अच्छा सा लड़का ठूल कर तेरी शादी कर दूगा तू सुहाग का चोड़ा पहलेगी तेरी डोली सजेगी और फिर जब डोली बेटी हर बाप को यहीं सपना होता है भूल जा बाबा ये सब सिर्फ सपना ही है दुनिया की नजरों में एक मुझरिम हूँ खूनी हूँ कोई मुझे माफ नहीं करेगा कोई मेरा हाथ थामने के लिए तयर नहीं होगा ऐसा न कहो पेटी बत बदल जाता है आलाद बदल जाते हैं फिर आइस्ता आइस्ता दुनिया साथ भूलता थी दुनिया भूल सकती है बाबा लेकिन चुल कुछ भी हुआ वो में नहीं भूल सकती तुमने मा को मरते हुए नहीं देखा बच्चों की खूल से जमिन लाल होते हुए नहीं देखी में नहीं देखी है इनाओ को नहीं देखी है और तब से बाबा मुझे कसमें आपकी नहीं सके, रात रात पर मुझे माँ का खायल आता है, मासुम बच्चों की हावा से आती है, हमें बचा लो दीदी, हमें बचा लो मैं उन्हें तो नहीं बचा सकी, लेकिन उन जारिमों का मार कर, उनके आत्मों को शांती जरूर पहुंचाऊंगे तुरूर पहुंचाँगे तेजा, अब लोग नीचे उतार कर खोड़े पीछे बांदो अबरेसाट आवाज पिकाली तो गोली हलक के पार उकार भूँआ धरमपाल के दर है? वो तो विलोग बांदो को हॉस्पिटल सरे ने शहर गए हुए नंदनी बिटिया अपने कमरे में है सो रहे हुए तेजोरी किस कमरे में है? उदार है तेजा, तुम दो आद्मियों के साथ यहां रहो, कोई अंदर ना आने पाए तेजार तेजार वा तेजार जिलोग यतना रूपिया, ये ठाकुर है कहीं का राजा, ये राजा नहीं बेटी ठाकु है, ये तमाम द्वलत हमारे नाम से ठाकुर रनबीर सिंग और दूसरे लोगों पर डाके डाल कर लूटी गही है और इस लूटी हुई दौलत पर जो के हमारे नाम से लूटी गई है हमारा हक है तो जोरी खाली कर दो और ये बंदू के समेट लो जल्दी और जल्दी बंद उर इनके मन अठना जयूख ज cuál लो ईुटेपद इना ना ये उजना ना ना शजब ङल्दी ज्ठन से तो हो आग है बंजारा के साथियों में पहली बार किसी ने ऐसी नीच हटकत की है और बंजारा किसी की बेहन बेटी की इज़त लुटने वाले को जिन्दा नहीं छोड़ता ने बंजारा मुझे माफ कर दो, मुझे से भूल होगे, आइंदा कभी ऐसा नहीं होगा, सिर्फ एक बार माफ कर दो तरदार, ये इसकी पहली गलती है, इसे चितावनी दे कर माफ कर दो उस्तम ठेक कहता है सरकार, इसे एक बार माफ कर दो ठीक है, लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो, पंजारा सिर्फ जालमों को लूटता है, लेकिन किसी आउरत की इज़त लूटते हुए नहीं देख सकता, क्या तेजा तुझे माफ किया, लेकिन आइंदा कभी ऐसी हरकत करने की कोशिश की, तो सर से पैर तक तुझे खून में न जाने के ला दूगा, अरे ओ सर्जू, ये नाइक ठापुरा हैं दुर्गा से मिलने, क्या बात है, तब चीक है न, चीक नहीं है दुर्गा बहन, हरिया की बेटी के बारे में, बहुत बुरी खबर लाया हूँ, कौन, अंचु के बारे में, क्या हूँ उसे, उसकी बार दू जालत बहुत खराब है, आखरी बार तुम से मिलना चाहती है, आखरी बार, लेकिन उसे हुआ क्या, उसकी सुस्रादवालों ने, उस पर मिट्टी कते छड़क कर, उसे मार जालने की कोशिश की, नेकिन क्यो, अब एक तो उसकी शादी हुई है, कहे है वो, गाउं के अस्प जादी है, कहे है, कहे है है दोक्ति शान्टर साथ राग्म बाग्म धन्चम तुलका दुलका दुलका मौत मुझे ले जाने के लिए मेरे सामने खड़ी है नहीं उजू, नहीं उजू, दुगा, दॉटर साथ अच्छा काओं है, वो इसकी पती को बलाने इसके सस्राल गए है ये कहीं नहीं जाएगा, ऐसे बिकारियों की बेटियों का मर जाना ही अच्छा है जो शादी के चार जोड़े पोटली में बांद कर बिना दहेज के खालिया चलियाती है यहां नहूसत मत पहलाओ, रोना दोना बंद करो और चले जाओ, यहां से दवाओ जाओ ये क्या कह रहें किदारनाजी, आखिर वो आपकी पहू है वो एक बिकारी की बेटी थी, जो खालियात नौकरानी की तरह हमारे घर में कुछ दिनों के लिए आई अब फिर खुछ जलकर हस्ताज में पहुंच गई, हमारा उसे कोई बासा नहीं बाग जाते ऐसा मत कहिए किदारनाजी, भगवान से दरिये मुझ पर दिया कीजिए, बरलो मेरे बेटी मर जाएगी मर जाएगी नहीं चाचा अंचु मर गई क्या नहीं बेटा, ऐसा नहीं हो सकता भगवान, इतना निर्दे नहीं हो सकता बेटा अभी तो उसकी शादी हुई थी ये, ये वक्त उसके मरने का नहीं था दुरगा ये वक्त उसके मरने का नहीं था इन देज के लाची कुतों ने उसे वक्ष से पहले मार दिया, मेरी अंजू को वक्ष से पहले मार दिया उसके सर पे इज़त का पल्लू डालने की बजाए उसके शरीप पर कफण डाल दिया, उसके कफण में ढख दिया बेशा क्यों लाला, अरे यह ठीक है रहे नहीं, मुझे कुछ मालूम नहीं, मैं इस बारे कुछ नहीं जानता तुम सब कुछ जानते हो लाला, तुम खुछ दुगान से अपने जुरूम का एकपाल करोगे इस आत्मी को देखती हो, जिसने जिन्दगी भर की कमाय अपनी बेटी को देश में दे दी यहां तक कि अपनी जमीन भी गिर्वी रख दी वो जमीन जो किसान की मा होती है मगर तुम लालचियों का उसे भी पेट नहीं बरा किसी और की बेटी को फसाने के लिए तुम लोगों ने इसकी बेटी को आख से चला कर मार ठाला तुम लोग औरत को समझते क्या हो बेड़ पकरी कि जब चाहिए उस बेजुबान को ब्या कर लिया है और घर में नौकरानी की तरह काम करवा है और फिर जब देहज का लालच हुआ तो उसे जला कर मार ठाला और बेटी की दूसरे जगा शाधी करवा दी बता तुम दोनों में से कौन अंजू की मौत का अध्यमेदार है बोलो अंजू मेरी देहली नहीं मेरी बेहन भी थी और मेरी बेहन का खून करने वाले को मैं जिन्दा नहीं चुरूगी लोग किसने मर अंजू को मुझे कुछ नहीं मालू पिता जी अंजू को दहिद ना लाने की वज़े से परिशान किया करते थे और तुमने जो लाला छेतरमल की बेटी से शादी की बात पक्की कर ली थी वो मगर अंजू पे तेल तो आपने ही डाला था आप तो तूने लगाई थी ना अरिया चाचा तुम्हारी बेटी के कातल तुम्हारे सामने खड़े है चलाओ गोले लेलो इनसे अपने बेटी के खून का बतला सूशते क्यों चाचा अगर आज इन सापों को नहीं मारोगे तो कल ये दूसरी घरीब लड़कियों को जला कर मार डालेंगे इसलिए अपनी बेटी का और दूसरे हजारों बेटियों पर होने वाले जुल्म को खत्म करने की शुर्वा तुम को ही करनी पड़ेगी चलाओ गोले और मार डालो इन सापों को प्रुम करने की शुर्वा तुम करने की शुर्वा तुम करने लगाई गांवालो एक बात कान खोल कर सुन लो ये बाप बेटे की मौत एक चुनोती है उन लोग उनके लिए जो देहश की भूके है आज के बाद मेरे इलाके में किसी ने देहश दिया या किसी ने देहश लिया या किसी ने देहश के लिए बहु को परिशान किया तो मैं अंजु की म अरे तेजा, तुम थुबा से कहा चले गए था? आज मेरी बहन की शादी है ठाकुर, उसी के तैयारी में लगावा था कमाल है तुम्हारी बहन की शादी है और हमें बताया तक नहीं? मालूम तो मुझे भी नहीं था, कल रात जब गाओं गया तो पता चला ठाकुर, मैं आपको शादी का निमंतरन दिने आया हूँ ए जा, अब तो हम शादियों में सिर्फ डाका डालने के लाइक रह गए है निमंतरन पाकर महमान बनने के लाइक नहीं रहे हमारी तरफ से अपनी बहन को आशीरवाद देना नहीं ठाकुर, हमारे परिवार में कोई बुजूर्ग नहीं है जो कन्यादान कर सके ये काम तो आप ही को करना होगा अगर आपने इंकार किया, तो मैं समझूँगा मेरी उस दिन वारी गल्ती को अभी तक आपने माफ नहीं किया नहीं तेजा, हम घुने लोग नहीं है जो पुरानी बातों को दिल में रख लेते हैं इस तरह घुरा दवा कर बद्दूप से गोली बहार निकाल देते हैं उसी तरह गल्ती मानने वाले के सर पर हाथ फेर कर हम पुरानी बातों को दिल से निकाल देते हैं तो आप मिरसा चलेंगे ने, अवर्षे चलेंगे काफी दूर है तुम्हारा काओं आईए, इधर, जी, परातियों के स्वागत की पूरी तैयारियां कर ली है बस शादी की सब तैयारी हो जाए तेजा, जी, जिस लड़के से तुम्हारी बहन की शादी हो रही है क्या करता है, स्कूल में मास्टर है अच्छा तेजा, क्या बात है, सारा गाओं खाली पड़ा है मैं अच्छारव इस वक्त तो पॉलीस के घरे में हो हम जहें तो इसी वक्त में ख़त कर सकते हैं लेकन हम तो जीने का एक माधा और देते हैं अपने आपको पॉलीस के हवाले करतो शबश वबली जाओ, और मुंचीस अपनाई नाम बिलो झाल झाल पाल पाल कि अ॥ा थ hatır कि लुट झाल बैंश कि अही है कि अही है किस每ग कि बभ。 बेंस झाल कि 쉬 कि ब एम रट तार स्षाइब कि अपर्ग कि अव तकर फिर थेड़ी अर्ग कि अवों टृ्टि कि अव. कि अवोंद कि अवों थे अवों बार प्रब है दो, अव इब के अवों अवों भाट इब आए! वोजए दो! आप विर एका श्राइब है खुआ ही खुआ है ऑन्हालो पिस अवार फैंट डई ईज खुआ है enfrent energetic जो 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 बओगा जो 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 आर का अड़रा कने फे जो झाल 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 मैंने मना किया था न, बाबा, मुझे पहले से उस हरामजादे तेजा की नियत पर शक्ता, आखिर उसने, आखिर उसने दोखा दे दिया न, तु यहां कैसे पहुच गए? मैं जानती थी, कि तेजा जरूर भोका देगा, इसलिए थोड़ी देर बाद सब को लेकर यहां निकल पड़ी में नुर्गया, लगता है, पुलिस फिर इस तरफ आ रहे ही है, तु भाग जा यहां से, भाग जा तुम्हें? तुम्हें किस हालत में छोड़कर बाबा? मेरा सारा जिसन छली हो चुगा है, अब मेरा बजना मुश्किल है, बेटी राइफल बुझे थे थे, मैं उसको रोकता हूँ, तु भाग जा अपनी बाबा को छोड़कर में कहा भाग जाओ, मेरा दुनिया में भही को अगर मर नहीं है, तो तुमसे पहले में मरूगी, में मरूगी बाबा मेने अपनी अंकों के सामने, सबको मरती हुए दिखा है अब मैं तुम्हें नहीं देख सकती है, बाबा बाब, वाल Це तो में को छोग हुए smoothly अब में साली दthing весह लागर को जोगा हुएोभ है दोग बाबा बाबा बादु पनि फलाइ बढ़ा चल्दे से बैची को बलाए जल्दे नहीं दुरगा दुरगा अब किसी वायख को बलाने की ज़रूरत नहीं यह देखिए चनल साल से भाखी रह गई है नहीं बढ़ा नहीं रो नहीं भैटी तू तो बहादूर है बहादूर तो दर्द के सैलाब भी जाते हैं और फिर मैं मैं तो अपनों के पास आ रहा हूँ तेरी मा मेरा इंतजार कर रही है तेरे भाई बहन मेरी राद दे रहे हैं नहीं बाबा बेटी मैं तेरे लिए कोई तेंदालत जाइदाद छोड़कर नहीं जा रहा हूँ हाँ एक तुश्मन छोड़कर जा रहा हूँ इस उम्मीद पर कि तू से अखुल की जुलम को खत्त करनेगी करेगी ना बेटी जरूर करूंगी बाबा जरूर करूंगी जीती रह बेटी आज आज मैं बहुत खुश हूँ मैं अपने पीछे एक बेबस अलाज़ार बेटी छोड़कर नहीं जा रहा हूँ जा बाजों और वफादारों के पीज एक एक सेर नी छोड़कर जा रहा हूँ सेर नी बगवाल एक टुट थिएक पाप पाप पाँ! नाइ! नाइ लाँ! मेरे बाबा मरेनी, उन्हे दोखी से मारा गया है उस गध्धार तेजा ने मेरे बाबा और अपने साथें के साथ इतना बड़ा दोखा किया है में उस अरामजादे को जिंदा नहीं छुड़ूगी बोल तेजा कहा है? मैंने जानता है तो सब जानता है तो तो चिसा से देखना, बोल कहा है, बोल, मता दाओ गड़ी घड़ी घड़ी चुन तरकने लगी पड़ी घड़ी घड़ी चुन तरकने लगी पड़ी घड़ी चुन तरकने लगी पड़ी आई हया चिर अदा फिर जवा चार दिल में चार दिल में जहानी गड़ी घड़ी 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 चुन तरकने लगी तनी फुल बनके महतने लगी देखते देखते जाने क्या हो गया आई क्या हो गया देखते जाने क्या हो गया मैं कहीं हो गया दिल कहीं हो गया आख लरने लगी दाट बढ़ने लगी सिधी सादी, सिधी सादी कहानी गड़ब हो गई घरी घरी जरी जुन दस्त तरतनी लगी तली पुबलबन के महदनी लगी जिन्दगी के ये दिन कुछ नहीं प्यार बिन जाने मन इन को जी उंद्लियों पे न गिन आंख कातल बनी जुर्फला गिन बनी खोश खोपर रियानी वजब हो गई घरी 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 जुन दस्त तरतनी लगी तली पुल बन के महिकनी लगी कर दे आई हया थिर अदा फिर जफा एकले आई हया फिर अदा फिर जफा चार दिल में चार दिल में जवानी घरी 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 जुन दस्त तरतनी लगी तली फुल बन के महिकनी लगी मुक्सा मिया से जा कितनी जल्दी भी क्या है तेजा क हुट मेस घुथए मर्तों तो उसी बगते है था जब तुने बाबा को दूखीни से मर्वा दी था अज सिर्फ तेरा ख्रीया करम करने आए हूं मुझे बाफ कर तो दुर्गा सब माफ कर तो तुझे आप बाबा करें घे उपर जा गर गोली बत चल्द दुर्ग, दुर्ग दोली मत चलाना, दुर्ग दोली मत चलाना उटाव इस कुटेगी लाषको, और लेचलो कर दोली मत चलाना यह लाष कसकी है? दे जाखी दे जाखी दुर्गा यह तो तुम्हारा साथी था तुमने इससे क्यों वाड आला? इसने विश्वास का खूल किया, मैंने इसका खूल किया और जानते हो, इसकी लाष मैंने तुम्हारे दरवादे पर क्यों फिंकी? क्योंकि तुमने इस कुत्ते के साथ मिलकर मेरे बाबा को मारा और फिर तुम्हारा और मेरा पुराना हिसापी तो बागी है इंस्पेक्टर तुमने भी कानून की वर्दी पहन के कानून का बहुत खूल किया और मुझ बेगुना को डाको बनाने में तुम्हारा भी बहुत बड़ा हक्ता, इसलिए तुम्हारे सीने पर गोली का मेडर लगाने आई थी नहीं हाँ, मेरे हाथों में बंदुक तुमने ही दी थी, अब इसकी गोली अभी तुमेही कानी पड़ी ये खेट धरम पाल के हैं? जी माईगां आज के बाद किसी ने धरम पाल के खेटों में काम किया तो में उसे जिंदा नहीं छोड़ो भागो यहां भागो जर्म की आग में फरम जल रहा है तो ठाको धरम पाल सिंग अपने खांदान को यहां कैसे पाल सकता है पाल निकाल लाएंगे ताली एक हासे ने बलके दोनों हासे बस लिए क्या क्या रहा है आप बंजारा को डाकू बंदे पर किसने मजबूर किया तुर्गा के घरवालों का किसने कतल किया जिसके वज़े से वो डाकू के गिरोह में शामिल होई पंजारा के नाम पर कौन लूट मार करता रहा है मेरा ख्याल है विनोदपाल साहब आप इन बातों का जवाब बहुत अच्छी तरह दे सकते हैं आप क्या कह रहा है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है जवाब देना तो दूर की बात है देखे, मैं बहुत सीधा साला आदमी हूँ, मुझे शब्दों के चक्रवी में फसानी की कोशिम मत कीजिए मेना नाम धरमपाल सिंग है, मैं सिर्फ धरम को पालता हूँ, बाकि हर बात को दिमाग से निकाल देता हूँ मगर एक बात है, जो दिमाग से निकल निरी, कांटे की तरह चुपती ही चली जा रही है, आप जरह उस पे रोशन डालेंगे फरमाईए, ये दुर्गा अब तक क्यों नी गरिफतार कीगी, जबके डाकू को गरिफतार करने वाली खास टोली यहां मुझूद है, एंटी डिकाइट उनिट, इमान पर आतर के धरम को टटूल के जवाब दीजिएगा अच्छा आप अपने धरम को टटूल कर बताईए, क्या वज़ा है? बताओं, जी आपके और दुर्गा के तालुका के बारे मैंने सुना था, लगे मेरे धरम के कानने बरदाश नहीं किया उसको, लेकर मुझे यकीन हो गया है, कि आपके और दुर्गा के नाजास तालुकात हैं मैंने तुम्हारी तरद दिखावे के लिए शिराफ़ का चोला नहीं रोड़का है बलकि फर्ज की वर्दी पहनी हुई है और इस वर्दी का दामन साफ रखने कली है मैं अतना खून तक भासकता हूँ तुर्गा को ग्रफतार करना मेरा फर्ज है और मैं उसे ग्रफतार करके रहा है जिस दिन मुझे तुम लोगे खलाफ सुबूत मिल गया ना उस दिन तुम लोग मेरे सामने यहां नहीं बलकि इन सलाखों को पीशे खड़ा राओगे मैं से राज़न फर्ज को लेके मेरे घर आजाओ जी अब हो कि मैं अई जो पोलिस है कि अधिक सवाल Dubai नहीं होता किंठी वह एक पोलिस अफसर है और मेरे चांतों पर उनकी रख्षा करने की मैं हम दोने जिंदगी की जो अलग अलग ऐसे रात्तौं जो किसी भी मोड़ पे नहीं मिल सकती। ऐसा मत कहो दुर्गा, नजाने इस मुलाकात से जिंदगी को कौन सा नया रास्ता मिल जाए। राजु बहुत अच्छा लर्का है, मेरी आखों को अच्छे बुरे की आसानी से पैचान हो जाती है, क्योंकि मेरा उस्तुरा लोगों की डाली पर होता है, मगर मेरी आखे उनके चहरों पर होती है। जिंदगी पर हजामत की है, लोगों के चहरे पड़े है। मैं सच कहता हूँ, राजु बहुत अच्छा लड़का है। अगर आज पगली चाची जिन्दा होती न, तो नजरने तुम कपकी उस घर की बहु बन चुकी होती। अब पुरानी बातों को दोहराने से कोई फाइदा नहीं। क्योंकि गाओं के पगली चाची ही नहीं, बलकि गाओं के सीधी साथी लड़की दुरका भी मर चुकी है। और ये दुरका अब बाग्यों की सर्दार है, जो किसी भी हालत में, अपनी साथियों के जिंदेगी का घतरा मोन नहीं ले सकती। कभी नहीं ले सकती। दुर्गा उसे तुम्हारे साथियों से कोई मतलब नहीं है, वो सिर्फ तुम से अकेले में मिलना चाहता है, वो बिल्कुल नहाता आएगा, और अगर तुम्हारे साथी दूर रहकर तुम्हारी निगरानी कर सकते हैं, मुझ पर विश्वास करो दुर्गा, मैं सच कहा रहा जिए हारे साथी है झाल झाल दुर्गाज, कितने दिनों के बाद तुम्हें इतने करीब से देखने का माखा मिलना है मुझे ऐसे लगता है जैसे हम लोग बिलकुल करीब तो है लेकिन इस करीबे के पीच हज़ारों मील का फासला है दुर्गाज, ये फासला तो तुम नहीं पैदा किया है ना हम फिर एक दूसर के हो सकते है ये दूरी हम दोनों के भी हमेशा में श्कले मिठ सकती है, खतम हो सकती है अगर तुम अगर क्या? अपने आपो खानून के हवाले कर दो इस वक्त में किसे मिलना आई हूँ? एक पुलिस अफसर से? या उस राजो से जिसे मैं प्यार करते थे? दोनों से दुर्गाज? नहीं, दोनों एक साथ कभी आई नहीं सकते क्योंकि पुलिस अफसर को दुर्गाज चाहिए उसके कानून के लिए और राजो को दुर्गाज चाहिए उसके प्यार के लिए कानून और प्यार तो ऐसे दलवार हैं जो कभी एक मयान में आई नहीं सकती आ सकती दुर्गाज मैं हूँ वह मिसाल जो कानून और महबत के तरवारों के अपने दिल की एक मयान में लेके खड़ा हूँ ना मैं कानून से ख़द्दारी कर रहा हूँ और नहीं तुमसे बलकि दोनें को मिलाने के लिए कोई रास्ता निकलने के कोशिश कर रहा हूँ इस जनम में वो रास्ता निकलनाbt ना मुमकिन है राजां मुमकिन है दुरगा मुमकिन है सट तुम्हारी पहल की जुरुट है बंक दौासी ये खून खराबा एक दो हत्यार और आजा मेरे साथ कान? वान्दी की दख्दे पर? नहीं दुरगा नहीं कानून के दर्वाजे पे इंसाफ मांगने कानून के दर्वाजे से इंसाफ मिला होता तो ना दुर्गा का खांदार पर बाद हुआ होता और ना ही मल्पूर दुर्गा बंदों गुटा कर डाको बंदी तुम्हारे कानून के सामने मेरी मा और बाई बेहन को गतल कर दिया गया और तुम्हारा कानून तमशे दिखते रहा मैं जानता हूँ तुम्हारे से बेंताहा जुल्म हुए है कुछ लोगों ने कानून के वर्दी पहन के कानून के साथ गदारी किये लेकिन अब ऐसा नहीं होगा दुर्गा मुझे विश्वा सको, मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें इंसाफ दिलाने के लिए मैं अपने वर्दी अपना सब कुछ अपने जिन्दगी दौपे लगा दूगा मुझे थोड़ा सा वक्त हूँ क्यों? मैंने कसम ख़ए थी जब तक धरमपाल और उसके भाई को कतम नहीं करती थी मैं चैन से नहीं बेठोंगी जिस दिन अपनी कसम पूरी कर लोंगी उस दिन खुद अपने आपको कानून के हवाले कर दोंगी नहीं दुर्गा, नहीं कानून कानूल अपने, तो वाले वे काु तो वारा हुआ विनौत विनौत अजामत लाव यह लड़की कौन है अउसे लड़की नहीं यह तो फूप्टला है मैं इसकी नहीं इसके बारे में तू गहा रहा था मैं उसके बारे में पुछ रहा हुँ वो पुतला नहीं सरकार, वो तो पुतली है, पुतली बाई, यही समझ लीजे, नाम तो अच्छा है हाजामत लाल, लेकिन देखने में कैसी है, सरकार जवाब नहीं है, आँख बंद करके देखिए, तो उससे हसीन लड़की नहीं देखेगी दुनिया में साबुन लगा के, आ अलकुल ताज महल की तरह, मगर, मगर क्या, लाल पत्थर का ताज महल, मगर आपको रंग से क्या मतलब है, आपको तो धंग से मतलब है, अंग से मतलब है, अरे वो तो सब ठीक है, लेकिन मुझरा बुझरा करेगी ना, मुझरे तक पहुचाना मेरा काम है, तापी रही कौन सा आज शाम को बढ़ा बहार जा रहे हैं तु बस लड़की को आज ही रात को पर लिया वाह वाह सरकार क्या जगा चुनी है क्या रात चुनी है आज की रात आपकी रात आखरी राट तुम्हारे इश्क की अंदाज से वाकिफ गए हम लेकिन हमारे खुस्न कातिल की भी है शहरत जमाने में तुम्हारे सामने हम है हमारे सामने तुम है जरा देखे तु कितना जोर है किसके निशाने में मुश्क है मुश्क बचाना मेरा तीरे नजर का निशाना मुश्क है मुश्क बचाना मेरा तीरे नजर का निशाना आज देखेगा सारा जमाना मेरा तीरे नजर का निशाना यहे जीरे नजर का निशाना जमाद सिक्षाएं खुली जुल्प सावन जवाच सु गिजले खुली जुल्प सावन संभलना नजसले जवानी की नागन रात ड़ने दो दोर चलने दो मेरी नशीली आदा का सक करते का दिवाना ये है ये है ये है तीरे नजर का निशाना हर मुशिक है मुशिक बचाना मेरा दिरे नजर का निशाना ये है तीरे नजर का निशाना प्रषाग मारू जपान से बर्षाग मारू जपान से मारू जाने में फिल हो भुसने कातिल हो जाने में फिल हो जाने में फिल हो आसा नहीं आजी जलो से मेरे जान बचा कर जाना यह है यह है तीवे नजर का निशाना मुश्किर है मुश्किर बचाना मेरा तीवे नजर का निशाना ये हैं दीले नजर का निशाना अकेले हो तुम भी अकेले हैं हम भी इसी रात की आर्जूती हमेशा मुला आज का आज मौका मिला है तुम्हारी हमे जूस जूती हमेशा तुम्हे क्या याद होगा पुरानी याद हुमे इन्हें दीवारों दर में गुटी फर्याद हुमें जिसे लुटा है तुम्हे वही बरबाद हुमें मुझे बरबाद हुमें यहां क्यों आई हुमें इरादा जान जाओ सितं के खिम्र कम है सितंदर जान जाओ सितंदर जान जाओ सितंदर जाओ तुम्हारी बरबाद हुमें मुझे बरबाद हुमे मुझे बरबाद हुम्हे बरबाद हुमें तुर्गा तुम हाँ मैं याद है तुम्हें यही वो जगह है जहां से मेरे बरबादी की कहानी शुरू हुई थी उस कहानी को शुरू तुम्हें क्या था और आज इसी जगह वो कहानी में खातम करने आई हूँ पर फिर इतना है उस दिन मैं मश्बूर थी और आज तुम मश्बूर हो दुर्गा मैंने तो कुछ ने किया था मैं तो तुम पुलिस से चुड़ा के लाया था दरसल वो इंस्पेक्टर है ना वो इंस्पेक्टर अपने के के सजा भगुच चुका है मेरी बरबादी में जिज आपको कदूंकर डालूंगी हाज के बाद तेरे जैसा कोई कमीना किसी दुर्गा की तरफ आंख उटा कर नहीं देखेगा दुर्गा मज़े माप कर दो मैं तुम्हारे हाँ चोड़ता हूँ वो फिल मैंने भी तुम्हारे सामने बहुत हाँ चुड़े थी लेकिन तुम सब बेड़ी मेरा मज़ा खुड़ा रहे थे मेरी करीबी के दामुन को नूच रहे थे मेरी इज़त से खेलने के कोशिश कर रहे थे दुर्गा मैं वह शर्मिंदा हूँ मेरी शर्मिंदगी मेरे बाबा को वापस ला सकती है मेरी मा और चोड़ी चोड़ी भाइबन को लोटा सकती है नहीं मुझे ये तिम बना दिया तुम लोगों नहीं हाथ में बंदों कुटाने पर मश्बूर कर दिया तुम लोगों नहीं और आप, इस बंदों का सामना बे तुम लोगे करोगे भाग, कहां तक भागेगा मैंने तेरे हर रास्ते पर मौत की दिवार खड़ी कर दिये इतनी आसानी से नहीं मरने दोगी तेरे शरीर के एक एक से पर कील की तरह गोलिया ठोकूंगी तब कहीं जाकर तुझे मौत के हवाले करोगी नहीं दुर्गा, नहीं तु वैसा नहीं कर सकती हो दुर्गा तुम तो मेरी बहन के सवान हो बहन? बहन और भाई की पवित्र रिष्टे को तू क्या जाने को दे? तू तो हो राक्षस है जो अपने स्वात के लिए अपनी मा और बहन को भी बेच सकता है और ऐसे शैतान को मैं तो क्या? वो भगवान बें माफ नहीं कर सकता है तुम देखस देखसा चाचा यह कुता तो मर गया अब रहे गया इसका बड़ा भाई दरमपार से बर्गा और उसके साथ ही और किसी भी हालत में ग्रफटार करना बहुत जरूरी है ये पिलिस डिपार्टमेंट के इसत का सवाल है चारोतों प्याल जाओ एक एक ठिकाने चान मारो मगर किसी भी तरस उसका पता लगाओ यू इंडर्टेंड? क्या है भाग रहा था ज्ञागुर्ध धरम बाल से भाग रहा था मेरे हाथ मौत से ज्यादा लंबे है यह मौत नहीं पहुंच सकती मेरे हाथ पहुंच जाते हैं कि लगता है उपर वारे में तुम लोगों को ना अकल दी है ना दौलत दी है रोटी की जगा ठोकने खाने के लिए पैदा कर दिया है बता है दुर्गा का है नहीं बताएगा अच्छी बात है मेरे पैर भी लोगों की जबान खुरवाना अच्छी तरह जानते हैं क्या कर धरमपाल क्यों अपनी मौत का पता पूछा है जिस दिन तेरा बुर्गा से सामना हो गया ना उस दिन तेरा वो हशर होगा कि नरक में तेरे मरे हुए भाई की आत्मवी दरसे काउप उठेगी कौन किसका क्या हशर करेगा वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा मगर मैं तेरा वो हशर करूँगा कि तू अपनी आँकों से देखने नहीं पाएगा उठा इसे तरगा कि इस वफादार कुट्टे के चेरे से इसकी आँके उतार लो कलाव सहिता की आँके उतार क्या है कर भाईगा अज़ा कर राइगा कर दो ले लेंग लेगला हूं ने लेगजा थिए लेया हूँ अवेज़ लेगणे लेगाउ़ लेगला लेगला झाल भाल भाल कर दो अजयिग तो अजया है झाल झाल लुट कर दो बाता बाता। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो कर दो कर दो कि अअ मत बारो मुझे इतनी जल्दी में तुझे नहीं मारूंगी मुद्दतों के बाद आज वो दिन आया है जिसका मुझे इंतजार था गामवालों के इंतजार था आज तुझे अपने कियोए जुल्मों का गिन गिन कर हिसाब देना होगा मेरी मा के मौत का हिसाब गुद्दी और मुन्ना के मौत का हिसाब मेरे बाबा की मौत का हिसाब अज़ारों सतायों गरीब इंसानों के दुख और आज़ों का हिसाब मैं किसे भी जुल्म नहीं करूंगा में गाँ छोड़कर चला जाओंगा अपनी सारी दौरत खरीबों में बाट दूंगा नहीं चाहिए तेरी पाप की दौरत किसी को और नहीं किसी को अपतेरी दौरत है करतो धो पाट बाट दूरत प्रेंग अर्चां चल्दाओग लिख सब्सक्राओं अर्णाओग, और रुख सुजभ लिख सब्सक्राइब लिख सब्सक्राइब गाल मुछः हां अईенный को इसा कर दो झाल kirm på 3 पूरोदी टाफ पूर ऑाल कर," pend precisamente भुछ़ें टाफ, भुछ़ रिदर", 001 tele हुआ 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 हुआ! यह अंदर ध्रम्पाल के लाच पढ़िए, उसे पॉस्पाणव के लिए भीज दो और इस जगा को सील कर दो यह सर दुगा। चलो अंदर झाल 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 शजान कुछ कर दिसका रेंट यह एक लेक्षा से हैं मैं है जडिए एक उप्रेंड़ा राप डार को है जडिए खोला कई बच्चे, जोए निकाल दालो चल्दी कार, चल्दी कार किल्छी कार, आपस्तर चल्दी कार, चल्दी कार्या वोग दोग में अक्राद से भीडिए जिस दो एक में प्रॉज पार जोगी पे नी आया? अज नी आया यह जादी से पहले ही आले तो शादी क्बात क्या होगा? हाथ करिया पहना दूंगी जल्दी कर रहो नहीं जब के ली रहा जाओगे मेरी तरह बाइ चोड़ दे मुझे चोड़ दे मुझे मुझे कर दो दूंगा कर दो जो लूए तो कि एक साघ्ट को अगा। । पाम। पापा वावा बताए का। पाम।पलीजू है। शान्ती अगर तुम चाहती हो कि मुझे इंसाफ किया जाए तो मुझे इंसाफ किазाए मुझे क्थे डीटिंस नंब पर आदा है कि स्टेटमां कोटरे से की इंसबर कंश्रान कर Plrån मुझे यह क्था लें मुझे बताओ तुमा इसे पहले कहा मिली थी आज पहली बार ही मैं इससे मिली थी और लिफ्ट ली थी मुझे क्या मानम था यह जलील ऐसा होगा और मेरी इज़त पर हाथ डालेगा अरे हम कहते हैं कि पॉली स्टेशन में जाके बयान देने की क्या ज़रूत थी जो कुछ बाहर तूटना था वो तूट गया अब कोट कजरी बजा के और अपनी विर्शाती नहीं करानी एता है आपका मतलग है जिस आदमी ने आपकी बेटी की इज़्वान नहीं चाहते हैं सजा उसे नहीं मिलेगी सजा हमें मिलेगी सजा हमारी पोती को मिलेगी भरी अदालत में बेशग्मों जैसे सवाल किये जाएंगे एकिस दिसेम्बर को हमारी पोती की शादी है लड़के वालों को मालूं पढ़ा कि हमारी पोती के साथ ये सब कुछ हुआ है तो क्या बारात लेकर आएंगे लेकिन दादी मा मेरे साथ जो हुआ है वो तो उन्हें बताना अरे चुप रहे जरा सा जुट बोले से क्या बिगर जाता मैं पुलीस में बयान देकर आई हूं और मुझे इंसाफ चाहिए कि इंसाफ होना चाहिए लेकिन इंसाफ का मतलब यह नहीं कि जो भी आदमी अधालत के सामने लाए जाए उसे मुझरिम करार कर दिया जाए आपका नाम चांटी चांटी देवी आप सामने कट घरे में खड़े इस आदमी को जानती है कि यारा फर्वरी को आप इनकी गाड़ी में कैसे पहुंचे इन्होंने मुझे अपनी कार में लिफ्ट दी थी लिफ्ट आपने मांगी थी जी हाँ फिर कि मेरा बलात कार किया कि बिशानते इस इस रेप से पहले आप कमारी थी आई मिन वर्जन थी जी आपको यकीन है कि आपके साथ रेप सामने खड़े इस नौजवान मिस्टर इंदर जितने किया जी हाँ अच्छा मिस्ट आपने चेश्मा नहीं लगा रखा जरूरत पर लगाती मैं जिस वक्त आपके साथ रेप हुआ उस वक्त आपने चेश्मा लगाया था या नहीं नहीं तो नब मेरा आपके क्या सबूत है कि आपका रेप इंदर्जित ने किया के पिर्षियुत्य है इंस्पेक्टर किरंदत यौर। उन्हीं उन्ह ने मुर्जिogg को गिरफ्तार किया था और आपको आपने के इंदर्जित को पहचाने में गलती तो नहीं कि जी नहीं तोच लिजे शुबह का दुंदल का चांती की नजर कमजोर आपने कहीं किसी गलत आदमी को तो नहीं पकड़ लिया यह रेप करके भाग रहा था यह भी तो वह सकता है कि वह आपकी तरह जॉगिंग कर रहा हो जोर आपने की तरफ से एक विटनेस पेश करना चाहूंगा अरुन पंडित आपका नाम अरुन पंडित आपका पीशा मैं पुना के नट्राज होटल में मैंनेजर हूं आप मिस्स अंदर जित को जानते हैं इने जी अच्छी तरह से यह जब भी पुना आते हैं हमारी होटल में ठेरते हैं यह आखरी बार आपके होटल में कब ठेरे थे मिस्टर मिस्टर पंडित जी हाँ से जहरा फर्वर्यु तक 11 फर्वर्य की रात को इनो नंने दो बज़े चांग यह को जिस दिन ररेत हुआ यह आपके होटल में अदर नदर jak मैं आदालत के सामने होटल का रजिस्टर पेश करता हूं जिसमें इंदरजीत का नाम और दस्तकत साफ है तो जब 11 तारीक को इंदरजीत बंबई में था ही नहीं तो मेरी समझ में नहीं आता कि उसने मिश्शान्ति को लिफ्ट कैसे दी और उसका रेप कैसे किया मुल्जिम इंदरजीत को बाइज़त रिया किया जाता है अधालत विटनिस मांगती है इस केस में मैं विटनिस थी और नतीज़ आपके सामने हैं ऐसे हजारों केसे से जिसमें विटनिस होते ही नहीं उनका क्या किया चाहिए सरकार को इस पर भी विचार करना चाहिए और काफी सुजाओ है सर आप पढ़ लें मैं तुमारा नदरिया समझता हूँ तुमारे सुजाओ हाई रोथरेटीज को भेज़ भी जाएंगे हलो हाँ सूरच पॉनिंग यस्टे मिनिक योःफोन हलो या भई कहा रहती हो मालूम है पिछले तीन दिन से नहीं मिली हो मुझसे आप प्रिपोन कच्छी पहुआ गजित रही है अब मुझसे ये चुला चके का नहीं होता माम ने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम्हें और नोकरानी रख लो मुझे नोकरानी नहीं बहु चाहिए बहु यको तुममें करनी को है कुछी उसे खाना बनाना आता यारी मा वो एक लड़की है तो उससे शादी करेगा मा एक शर्थ बद अगर वो तुझे पसंद हो तो तुझे पसंद है तो मुझे तो है तो मुझे से कब मिलवा रहा है अजी हां मा अभी सूरज क्या सूच रहा है डर रहा हूँ आज मा तुमसे मिलना चाहते है वो तुम्हें आ ही रही है अगर मा ने भी तुम्हें पसंद कर लिया मुझे तुमसे शादी करने बाए अपर मैं हमेशा के लिए बेकार हो जाओंगा अच्छा वो कैसे है वो ऐसे कि सब कुछ खुदा से मां लिया तुझ को मां करके उठते नहीं है हात मेरे इस दूआ के बाद तो एक काम करो मुझसे शादी का ख्याल चोदो नहीं करन्द अगर तुम्हें नहीं मिली अगर मिल गई तो बेकार हो जाओगे और अगर ना मिली तो मर जाओगे तो में क्या करूँ तुम कुछ मत करो मुझ पर क्या बीचती है तुम इसकी परवा मत करो बस तुम इसी तरह मेरे साथ रो प्यार मिला सब कुछ मिला प्यार है तो संसार है तीरी मेरी जिन्दगी प्यार भरा इकरार है प्यार मिला सब कुछ मिला प्यार है तो संसार है तीरी मेरी जिन्दगी प्यार भरा इकरार है प्यार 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 है रूप तेरा फूलों में है तु ही तु बहारों में है तु ही मेरी नजरों में है तु ही तु नजरों में है रूप तेरा फूलों में है तु ही तु बहारों में है तु ही मेरी नजरों में है तू ही तुना दार में आखों के जाम दे बाहों में खाम ले ऐसा जिना बेकार है प्यार है जो संसार है प्यार मिला सब कुछ मिला प्यार है तो संसार है ती मेरी जंदगी प्यार बरा इतरार है प्यार है प्यार है प्यार है प्यार है प्यार है प्राइब को झाल में तु ये ही मागों दुआ तीरा मेरा साथ रही साथ नहीं छूटे कभी हाथ में ये हाथ रहे मैं तो ये ही मांगों दुआ तेरा मेरा साथ रहे साथ नहीं छूटे कभी हाथ में ये हाथ रहे इतना तु जान ले कहती हुपान ले तु भी मेरा दिल्दार है प्यार है तो संसार है प्यार मिला सब कुछ मिला प्यार है तो संसार है तेरे मेरी ये दिन्दे के प्यार बरा इफ्रार है प्यार है प्यार है प्यार है प्यार है किरन मेरी मा एक सीधी साधी वारत है जिसे अपने बेटे के लिए बहु चाहिए ठानेदार नहीं इसलिए मेरी तुमसे खविंती अपली अपली अब साड़ी पहन कर आ जाओंगी वर्दी में नहीं होके अरी गौरी जी पहली बार आ रही है मेरी होने वाली बहु देखना उसकी खातिर में कोई कमी ना रहे जाए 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 अरे यहां का गुसा है यह तो पुलिस वाली का घार है ना दिखा इदर जाए माशाला अच्छे खासी खुबसूरत लग रही है यह क्यों यार इससे पहले यह वह आजाए हम भाग चलते हैं चलो पागल हुआ है अब तो इसके आने का इंतिजार किया जाएगा पिल खुल क्योंग हुआ अजी जचोन, क्यूए इसक्ता इसा और इसा आनल इसा जिए जिए इसा जिए इसा जिए क्यों पुल क्या बदादाद ग्होरा बदादा क्या नड़ टुर नचिए तरस प्राध है कर दोसो नचिए जड़ी नचिए प्रोप्ट दूरि दूरिफ फ्राध को प्लिडेन लुपतनी तर्फरा थापट मत प्लिश तर्फरा फ्लिश यह कर सक देज्डी कर दो ड्या हुआएएएए जिए प्लिशन आप कर दो कि मुईध गुदे युट नुटा कि अचित युदे युटाइसर दो एफ युटाल अब गाहा हुआए युटाःएए युटाइसर अग युटाईएसर नुटाईसर अधिस। ओाव अगयवाँ याव झायाँ भी शुट ही प्रहों हम एक प। भी ढच ए कि टी यह म ip वह प stereo आवरा आव और घज्याँ करुछ़ कुंक दींडा ह९व और यहाँ कि गला हॅ आउ हुआ तुने उसे एड्रेस ठीक समझाया था कि नहीं? हाँ माँ, तुने से करने देर करने वाली तो नहीं है जाएट कुछ बात हो गई है, मैं एक उन फोन करका देखता है हाँ आप हाँ रख हो हेलो मैं सूरज बोल ला हूँ करें जी इरन तो कब कर चली गई कि कि कई मा में, में, में हुद दो का तो इस खास से का मतब समझते हैं आप किरन दत पर हमला पूरी पूरी पूलिस फोर्स पर हमला है मुछ पर तुम पर अगर हम लोग अपनी रक्षा नहीं कर सकते तो हमें देश के रक्षक क्यलाने का कोई हग नहीं यू अंडेस्टैन हम उन्हें नहीं चूड़ेंगे सर सभी पूलिस टेशनों को अलर्ट कर दिया गया है मेरे स्वर्गिये दोस्त पूलिस कमिशनर शामदत की बेटी है किरंदर इसे मैं अपनी बेटी की तरह मांता हूं यह हम दोनों का प्रवावी था जो उसे पूलिस फोर्स में लेकर आया आनद स्वामी उन बदमाशों को फॉरन गरफतार किया जाए मुष्णवार मुष्णवार कर दो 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 हिएंप मैं तुम्हारा चरव ऐसा ही खुबसुरत है कुछ की बखना है सब कुछ बदल गया है मैं तुम ये समाज कल तब जुआ के मुझे इस्ज़ से देखती थी अजुना कुर के ना है तया है नहीं कि रहे है ऐसा बनका मेरी आँखों में प्यार है प्यार है अब और मा आज भी अपनी बहु की रहा देख रही है अब किसी को मेरी रह देखने की जरूरत नहीं सुरस इक करसी गंगा चल में अब एक पुंचरा मिलादी जाए तो सारा गंगा चल अब पवित्र हो जाता है मैं डॉक्टर आशा महिर्ता मिस्किरिम आप अपने आपको उस पाप के सदा दे रही है जो आपने नहीं किया एक डॉक्टर होने के नाते में आपको विश्वास दिलाते हूं कि आपका तन और मन आज भी पुवित्र है एक्सक्यूज मी प्लेज डॉक्टर आपकी इज़ादत हो तो मैं इनका स्टेटमेंट ले सकती हूं जी तो पागल हो गया है जो उस पतिता को अपनी बीवी बनाने पर दुला हुआ है लेकिन मैं उसे अपनी बहु हर्गे सुईकार नहीं करूंगी मैं पूछता हूं मा उसका दोश क्या है मैं तो सिर्फ इतना ही जानती हूं कि वो किसी की छूटन है तो उसके जीवन में आने वाला पहला आदमी नहीं है देख मा कितने ही पति ऐसे होते है जो अपनी बीवियों के जीवन में आने वाले पहले आत्मी नहीं हुते है और फिर किरिन के केस में तो उसकी मर्जी से नहीं हुआ अहलिया के जीवन में भी ये सब कुछ उसकी अपनी मर्जी से नहीं हुआ लेकिन भगवान राम ने उसको अंग लगा और माप कर दिया था पर उसी भगवान राम ने अपनी पतनी सीथा को अगनी परिक्षक ले भेज दिया THा अ बेटा हम लोग समाज बैश विखिस का मूबन करते रहेंगे किस के पाए पतने पहली है पिदा सरव हलो हलो डॉक्टर मैं किरिंदर से मिलने आया हूँ जी वो अब यह भी सोई है आप कहीं तो जगा दो नहीं उन्हें आराम से सोने दीजी यह आराम की नीद नहीं चहरे से साफ पता चलता है कि वही भयानक सपना देख रहे हैं बच्पन से जानता हूँ असे है उस वक्त भी खेलते कूते सो जाया करने के और इसके चेहरे हैं और इस तो किसी मुस्कान होगी पता नहीं अब वो मुस्कान इनके होड़ों पर लाट कर आएगी या नहीं करको नहीं है कि फूल मेरी तासूर से देडीजेगा दॉक्तर दॉक्तर दॉमें आफेवा के लगार्णतद की हर पक्र की खबर मुझे मिलती रहनी चाहिए जी थैक्यों झाल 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 अच्छा पेटे पिंकी अब सीधी स्कूल जाना और शान को जलती से वापस आजाना फिर पापा के साथ खुमी खुमी करना जाएंगे अरे भाई कहा हो पिंकी को स्कूल के लिए देर हो रही है अभी हाई पाप्पी ये लो थांक यू बाई ओके बाई देर हो जाएगी तुम घर वापस अकेली आजाओगी हाँ मैं आजाओगी मैं पहले भी तो अकेली कई बार आ चुकी हूँ अच्छा बेटे बाई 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 मम्मी हाई डार्लिंग पिंकी तो गर में नहीं है तो कहा है मैंने तो समझाता कि वो तुम्हारे साथ होगी तुम्हीं तो रोज उसे स्कूल छोड़ने और लेने जाती हूँ ना लेकिन आज सुबह मैंने उससे कहा था कि घर शाम को अपने आप पहुंच पिंकी यहां रहती है यहां हमारी बेटी है क्या बात है आप मेरे साथ चलिए लेकिन बात क्या है देखिए आप जल्दी मेरे साथ चलिए मेरे साथ कहा है मेरे बेटी क्या हो उसको एक हैवान ने आपकी बेटी का रेप किया है अब वो जिन्दा नहीं है क्या है आपकी बेटी है अब वो जब है इंच प्राइब जड़ मेरे इंच तुमने मेरी बेटी का खून किया है क्यूं अखिर क्यूं नहीं गई तुम उसे स्कूल से लेने अलपना ने बुलाया था क्यूं बुलाया था तुम्हें अलपना ने उसके घर में एक गेट तुगेदर थी कैसी मा हो तुम तुम्हारे लिए वो फिजूल की गप शब तुम्हारी अपनी बेटी की जान से ज्यादा हमेत रखती थी वो इस से पहले भी तो घाल अके लिए बापस लोड़ते थे एक्सीडेंट्स हर रोज नहीं होते ही सच तो ये है कि तुम्हारे भीतर मा का दिल है ही नहीं तुम्हारे पास मरीजों के लिए वक्त है फिल्म देखने के लिए वक्त है सजने समर्दे के लिए वक्त है बस वक्त नहीं निकाल पाई तुम तो अपनी बेटी के लिए और उस मासून को उस भेड़िये के सामने तुम और कानून इस सब के लिए उस हैवान को जिम्मेदार ठैराओगी, लेकिन मैं, मैं जानता हूँ कि इसके लिए जिम्मेदार तुम हो, तुम्हारी लापरवाही है आज नहीं तो कल ये होना ही था मैं तुम्हें इसकी सजा तो नहीं दे सकता, लेकिन एक ऐसी डायन के साथ भी नहीं रह सकता, जो अपनी ही अउलाद को खा गई हो मैं जा रहा हूँ, हमेशा, हमेशा के लिए मम्मी मुझे अंदेरे से ढर लगता है, लीज बत्ती जला दीजिये ना मैंने कहना आके ला छोड़ता मुझे, गेड़ाओ दीदी, दीदी गैंने कयो शी सबना को का गई खर्ड़ता है jus weaknesses यिए झाल Eft विएस विएसनता है गून यह सबस्दी गहिंए स सबस्दी कश क Amb वे जास भीन को उली मैंव बनखर झाफ ति कर दो में प्योंक जाए, तो बैटर, मैं लाइ बाइब कर दो में लाइब तो में लाइब ांदी डिलाट जो लॉट लॉट है कर दूफ लॉट इस खर के है चीज मुझे इस भैन राच के अदिला कि है कि एंडे, मैं हुना तुमारे साओ। मैं हुना तुमारे साओ। खपय है लेपा है हुआ हुआ है किरन्ट इतने ख़ब़ है क्यूं हुआ बुरा सपना देखा है क्या मैं आके खुली ने रख सकती मैं आके बन नहीं कर सकती मुझे बहुत नहीं लगता कोशिश कर उसम बूलने क्रीज जानती पूझे नहीं बूलती मैंने बहुत से रेप कैसी से खे वो कभी नहीं भूलती, उनका बागेची भी गारूं पे कता है वो हमेशा, टडडड़ी, जैमी रथी मैंने जाती मेरे सदा सौफ, सुरज, सुरज, बचालो, मुझे सबालो, सुरज मुझे मुझे बढ़ना तुमा के लिए का हूँ, मैं जो हूँ हाँ जो, का हूँ मैं हमेशा के लिए तुमारे पास हूँ ऐसा नहीं सोचते, चलो सोचा आओ बास, रोह नहीं तुसर में तर्ट होगा आओ कल राज शराप के अड़ो से हमने कुछ गुंडे पकड़े हैं शकल सुरत आपके बताये हुए डिस्क्रप्शन से काफी मिलती है मैं उन्हें देखना चाहूँ कि दरापके बताते हैं झाल झाल कि अ अचोड़ एता और पिंकी के रेपिस्ट को भी छोड़ दिया गया ऐसे क्या देख रही हूँ देख रही है यह बरतन कितने अच्छे हैं सरा सदोया साफ हो गई और जूटे बरतन फिर नए कि नए मैं समझी नहीं आशा रोज अपना बतन मल-मल करनाती हूँ लेकिन कंद है कि छूटता ही नहीं अपने आप से खिन आती है यह तुम्हारे सोचने का अंदास है अगर तुम्हारे में कोई ऐसी तबदीली आई होती तो सारी दुम्या को तुमसे घिन आती मुझे तो तुम अभी नए नकोर लगती हो तुमने लोगों की नजरे मेरी तरफ उठते हूई नहीं देखी मुझे नजरों से ऐसा लगता है जैसे कि मैं ऐसे मेची जाता कि सब कुछ भुला दो भुला नहीं सकती तुम भुला सकती हो जो तुम्हारी बेटी के साथ हुआ है क्या तुम्हारे दिल में बदले की आग नहीं चलती अगर बदला लेने से देरी बेटी वापस आ जाती शायद मैं बदला जरूर लेती फिर भी गुद मॉनिंग सर गुद मॉनिंग मेरे बस वक्त बहुत कम है इसलिए जो भी कहना जल्ली कही है आप मेंसे कौन बोलेगा जी मैं बोलिए जी हम उन जैसे महलाओं के लिए जो मर्दों की जिर्म का शिकार होकर बरबाद हो जाती हैं हम चंदा एकठा करने आए हैं आप कुछ पहली बात यह कि मैं खुद एक मर्द हूँ और ऐसे किसी मुवमेंट में आपका साथ नहीं दे सकता जो मर्दों के खिलाब चलाय जा रहा और दूसी बात मैं नहीं समझता कि चंदे के पैसे से आप किसी को अपने पाउं पर कड़ा कर सकते हैं मुगदमा लड़ना मेरा शौक नहीं मेरा पेशा है थोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या आप लोग मेरा वक्त बर्बाह मत करिये ताइम इस मनी थैंक्यू कि कि आपको वकील करने आया हूं केस किया है पलातकार का आपने किया है जी नहीं मेरे बेटे ने लगता नहीं तुम मेरी फीज़े सुखोगे मैं पैसा लेकर आया हूं कि बैठी बैठी कि अब लुए अब लुए अब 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 वह यह कैसे मान सकता है कि इतने शरीफ घराने के शरीफ लड़के इतना वड़ा जुर्म कर सकते हैं है मिस्टर सुखदेव आपने अभी कहा कि मिस्स करंदत से आपकी पुरानी जान पहचान है इन्हों ने उस रात मुझे दिनर पर बुलाया नहीं यह जोट है मैं इस आभी को जांते तक नहीं थी है है अप यूर्ढ़नर अगर इनके इरादे नेक ना होते पोपने दोस्तों के साथ वह नहीं जाता हैं वलक्य के अकेले जाते कि हम कि उक्गर अपने दोस्तों की साथ मुझे जी यूर onner मिस किरंदत ने इन चार बच्चों को अंदर बुला कर शराब पेश की ये बिचारे शराब पीते तो क्या सूंगते तक नहीं थे लेकिन मिस किरंदत ने जिद की और खुद भी शराब पी और इन बिचारे बच्चों को भी शराब पीने पर मजबूर कर दिया यूर उनर फिर ये मुझे अपने बेडरूमे ले गए और दर्वाजा अंदर से बंड करे तरवाजा। पिर उन्होंने मुजिक लगा दिया और डांस करना शुरू कर दिया यूर उनर आखिर मैं इसान हूं यह जूट बोल रहे हैं और फिर वही हुआ जो इन्होंने चाहा यूर अनर आखिर मैं इनसान हूँ जज साब इनकी बाते सुनकर मुझे शरम आती है मैंने आज तक किसी चालो वरत को नहीं देखा जज साब मैं बहुत शरीफ इनसान हूँ और आज से औरत के नाम से मुझे नफरत हो गई है जज साब मैं कसम खाके कहता हूँ अगर मुझे मालूम होता कि ये डिनर मुझे इतना भारी पड़ेगा तो मैं अपने दोस्तों के साथ कभी नहीं जाता लेकिन यूर अनर मेडिकल रिपोर्ट का कहना है कि जबरदस्ती हुई येस यूर अनर जबरदस्ती हुई लेकिन जबरदस्ती की इन्होंने मिस किरंदत को मारा पीटा भी गया और यहां तक कि इनके कमरे में तोड़ फोड़ भी की गया जब इन चार बच्चों ने मिस किरंदत की अवस से बचना चाहा तो यह पागल हो गई इन्होंने उन्हें काटना और पीटना शुरू कर दिया ऐसे में उनका अपना बजाव करना लाजमी था यह सब अक्वास है मिलाओं इनकी बादस घिल आती है तुम कौन हो यंग मैं अगर तुम्हें कुछ कहना है तो यहां विटनेस बाक्स में आकर कहो कि यहां न मौजज़ वकील मिस किरंदत पर बेहुत अत्तों मतलगा रहे हैं मैं डॉक्टर सुरी प्रकारश हूं मेरी मिस किरंदत से शादी होने वारी है मैं यही थावित करना चाहता हूं जब मिस किरंदत के मंगेतर डॉक्टर सूरज ने रंगे आतों पकड़ लिया तो इन्होंने एक चाल चले पुलीस ऑफिसर होने के नाते कानून तो जानती थी इन्होंने इन मासूम बच्चों पर बलातकार का इल्जाम लगा दिया वोट एक और ने एक मर्द की इजदत लोटी एक और ने एक मत के साथ बलातकार पिया और उसके बाद इस प्रेंच वाज़ इस पासिए येस इस प्वाइट पासिबल यू में बड़ाइट अगर आई इन लगोगो बडिग्या याता, लगेस इस दिस्मिस्ट आज का अकबार देखी क्या रेप केस में किरंड़ मुकदमा हार गई ना? मुकदमे में एक फरीक जीतेगा और दूसरा हारेगा, इसमें कौन सी नहीं बात है? तो मरद लोगा में कितने बेदर्द हैं, ये रेप केस है और वो भी एक पुलिस आफिसर का क्यों? पुलिस आफिसर इंसान नहीं होते क्या? और अगर होते हैं, उनके साथ भी वो सब कुछ हो सकता है, जो एक आम आदमी के साथ होता है सुनो, मैंने तुम से कितनी बार कहा है, कि पुरानी जिंदगी के किस्से भूल कर एक नई जिंदगी शुरू करो सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा शाहिना, देखा तुनी, बारिश के बाद सूरेश की किन्ने सोले जैसी हो गए है अईसा नहीं लगता है, यह दूर देश की कोई चिडिया हमारे आंगन में आई है सुनो तो, कितना मीटा राग गाती उन्हें ले थोड़ा नास्ता कर ले आरी दिवानी, यह दलिया है यह तो तु कितने शौक से खाती थी ना ले, ले बेहना खुदा आफिस अलमा डालिंग शाहिना, शाहिना, क्या जी तुम्हें जब तुम अच्छी तरह जानते कि शाहिना मर्दा की परच्छाइन से भी कापती तो क्यों उसके सामने आते कुते आंस्राइन तो मेरी जी पांजे ना शाहिना किरंग सुरज नहीं किरंग प्लीज किरंग किरंग क्या करूं सुरज यहार तरफ भायरक भूत नजर आते हैं समालो अपना क्या है तुम पोलिस की नौकरी छोड़ रही है हाँ मेरी आत्मा बड़त दिल दिमाग हर चीज सख्मियोद पहली हो चुकी है ना सर उठाकर चल सकती हूं ना आख मिलाकर बात कर सकती हूं ऐसा लगता जैसे हर शाक हर शाक हर चीज मुझे पर हस रही है मेरा वादा खुड़ा रही है पोलिस आपसर तो क्या मैं था हरत बंकर पिसास नहीं ले सकती है तुम सूरज की किरन होकर ऐसी बात कर रही है सूरज की किरन दूसी रात मर गए थी अब तुमा अंधेरा है और उसमें रसकती हूं लाश है जिसमें तरस खाकर किरन कहते हो ना किरन मरी है और ना ही अधेरा हुआ और ना ही मैं तुम पर तरस खाला हूं सूरज की किरन कंदगी पर पढ़ती है तो किरन महली नहीं होती और तुमने कोई बाप नहीं किया बाप तो उन बलतकारियों ने किया है लेकिन समाज तो इस बात को नहीं मारता, जिस औरत के साथ बलतकार हो जाता है, उसे उसके माबाब भी स्विकार नहीं करते हैं, पापन क्याकर मुझ फेर लेते हैं और इसलिए तुम पुलिस की नौकरी छोड़ देखा है, अगर तुमने ऐसार किया किता है, तो बहुत बड़ा अनार्थ करोगी, तुम एक बहादर पुलिस ओफिसर हो, तुमने बलातकार के भूत को अपनी आखों से देखा है, अपने शरीर से भुकता है, अगर तुमने हार तुम मेरी होने वाली पत्नी नहीं, मेरी दुश्मन भी होती, तब भी मैं तुमसे यही कहता, तुम्हें गंगा की तरह पवित्र मानता, यह तुम्हारा प्यार बोल रहा है, नहीं, यह मेरे नियम और मेरे उसूल बोल रहा है, तुम्हारे लिए, सिर्फ तुम्हारे लिए अपना फैसला बदलेते हूं, लगर मैं जानती हूं, कि समाज मुझे सभिकार नहीं करेगा। तुम पवित्र हो कि रंग, मैं तुमें सभिकार करऊंगा। वैंकार रहा। समाजी ढाची बनाने वालों उनको कंप करने वालोंगा। जो तुम जैसे औरतों को देखकर ऐसे मुफ्लड लेते हैं जैसे कोई कोड़ी आएने से मुफ्लड लेता है ये है वो सितान और ये है वो शक्त जाओ वो मजलूम औरतें तुमारी राह देख रही है जाओ एप खाण येख येख मुबारक हो मेंदर बाभू येख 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 आप लोग कुछ ले रहे हैं ना मिस्किरंदत आई है लगता अपनी बेवकूफी क्लिए माफी मागने आई है मेरे आते ही इस पार्टी में मौत से खामोशी क्यों चा गई मैं मिस्टर महेंदर नाथ से बात करना चाहते हूं अब भी कुछ कहने के लिए बचा है क्या बहुत कुछ आप बात बड़े कानुदा हैं बड़े अकलमन हैं लेकिन आप अपनी खुबियों का खलत इस्तिमाल कर रहे हैं मिस्किरंदत अदालत में इस बात का अदालत की बात और है लेकिन यहां अपने दिल पर हाथ रखकर पताईए जो आपने अदालत में कहा उसमें सचाई कितनी है मेरे क्लाइंट्स को बचाना मेरा काम में दिजदत इस मैं परफेशन लेकिन मुझने मुको सजा दिलवाना आपका फर्थ है आप शायद भूल रहे हैं मिस्टर महेंदरनात कि डिगरी लेते वक्त आपने शब पतली थी कि आप हमेशा इंसाफ के लिए लड़ेंगे लेकिन आज अगर इंको जेल हो जाती तो लोग मुझे एक मामूली और घटिया वकील समझते तो आप अपने अकलमंदी थाबित करने के लिए इंसाफ का खून करते रहेंगे मैं इस किरंदत मैं वभकूफ होंगा तो भगवान भी साथ नहीं देता मिस्टर महेंदर नाथ आप एक तलवार की तरह हैं जिसकी तेज धार से आज कोई नहीं बचा है और तलवार का अपना कोई धर्म कोई इमान नहीं होता वो तो सिर्फ काटना जानती है लगता है आप भी फॉलात के बने हैं पेचान हैं क्या आपका समीर आपको कभी कचोडता नहीं आप मेरे ही घर आकर मुझे धबगा रही है मुझे गालिया दे रही है मैं आपको गिरिफ्तार करवा सकता हूँ फिर वही कानून की बात अगर आपके साथ एज़ी घटना दुबारा हो जाए तो वकील मेरे गुरू महिंदर बाबू के याद कीजिए अरे नहीं ऐसा नहीं करेंगी क्योंकि मेरे कानून से ज्यादा इनको अपनी सच्चाई में भरोसा है और अपनी सच्चाई का अंजाम आज ये खुद अपनी आँखों से देख चुकी है ये अंजाम नहीं आगाथ है निस्टर मेरी सिंदगी की काहनी यहां खत्म नहीं होती शुरू होती है मैं चाहूं तो तुम सब को गोली से होड़ा सकती हो लेकि नहीं ऐसा करना तुम लोगों के साथ इंसाफ करना होगा मैं तुम लोगों को ऐसी सजा दूगी कि तुम लोग मौत के लिए तरस होगे हर मौत तुम तक नहीं आएगी मिस्टर महिंदर कोईले की दलाली में अपना मुग काला मत कीजे किरन जी आपके बारे में आज अकबार में बढ़ा तो अपना सोया हुआ दर्द अपनी मजबूरी का एहसास जाकू था मुझे लगा ये मजबूरी ये दर्दा हम औरता बहनों की एक जैसी है जो आपके साथ में हुआ वैसा ही किसी दूसरी सूरत में मेरी बहन शाहिना के साथ भी हो चुका है शाहिना मेरी कमसेन मासूम बहन है एक शाम कालेट से घर लौट रही थी अग किसी अचनभी ने उसे कार में लिफ दू विरिक करें तूस्थ मेरी करें ज सिर भी हो तर लौट झाल झाल जाल झाल रेपिस्ट की तरह छोड़ दिया गया अब वो किसी और मासूम बच्ची या अबला को निशाना बनाएगा किरन जी क्या हम औरता इतनी मजबूर हैं कि इन रेपिस्ट को सजा देने की और कोई सूरत नहीं है देश के कोने कोने से खता रहे हैं हर खत का एक ही मजमिल मर्दों के जुल्म हर खत में एक ही पुकार ऐसा कब तक होता रहेगा जब से ये दुनिया बनी है ऐसा होता आया है और जब तक की दुनिया है ऐसा ही होता रहेगा ज़रूरी तो नहीं दुल्म की ये जंशीरी तोड़ी भी जा सकते हैं लेकिन कैसे क्योंना हम इन सब औरतों के एक मीटिंग बलवाएं अब सर जोड कर बैठेंगे तो कोई न कोई हल जुरूर निकलाएगा पहनो ये सारे हिंदुस्तान से आयुए खत हैं ये उन औरतों नहीं लिखे हैं जो बलतकारियों का शिकार हो चुकी है ये खत नहीं है बलकि उन वैशी दरिंदो की शिकार औरतों की चीक है फर्याद है क्या हम उन जख्मी औरतों की ये फर्याद पेकार जाने देंगे हर्वेस नहीं मुझे आप सबसे यहीं उमीद थी हमारी बहनों ने ये फर्याद किसी अदालत में नहीं किये जहां गवाई पेशकरनी पड़ती है और ना ही उन्होंने ये फर्याद इस देश के नेताओं से किये जो भाशन तो बहुत लंबे देते हैं मगर काम बहुत छोटे करते हैं हमारी बहनोंने ये फ़र्याद हमसे किये अपनी बहनों से जो बलतकारियों कर शिकार हो चुकी है हम बलतकारियों की वास्ट न की आग में चलाई गए आत्माव को अंजला तो नहीं कर सकते हैं लेकिन उन खोनी भेडियों को सजा देकर बहुत सी औरतों को चलने से बचा सकते हैं मगर हम लोग उन बदमाशों को कैसे सजा दे सकते हैं और क्या सजा दे सकते हैं जी यह सजा क्या होगी जैसे दी जाएगी इसके बारे में आपको मश्यूर डॉक्टर आशा में तब दाएंगी डॉक्टर प्लीज बहनो अगर कोई आदमी गंदी गालियां बखता हो तो उसके लिए सबसे बड़ी और कड़ी सजा क्या हो सकती है ऐसी आदमी की तो जबान इच काट लेना बिल्कुल फाल ऐसी सजा बलतकार्यों को मिननी चाहिए ताकि वो उर्तों को देखें, तड़ोएं और कुछ नकर सकें यानि उन्हेट कर दिया जाए केस्ट्ेट कर दिया जाए केस ट्रैट कर दिया जाए बिल्कुल पाकि येगा सजा ठीक है काट दो रिजुड़े बना डालो कमीनों को रहेगा बास न बचेगी पासुरी पर उससे आदमी मरता तो नहीं बिल्कुल नहीं बल्कि वो हमारी तरह मर मर के जीता है लेकिन यह काम करेगा कौन मैं एक जॉक्टर हूँ और एक मामूली ऑपरेशन से किसी भी बलातकारी को हमेशा के लिए बेकार बना सकते हैं ऐसा बेकार कि वो किसी भी औरत के साथ सोने या संभोग करने की कापिल ना रहे कापिल ना रहे कापिल ना रहे और जो बेहने इस काम में हमारे साथ हैं, कल शाम को डॉक्टर आशमेता के घर में शादी वाले घर में न सन्नाटा माजी क्या हुआ नमस्ते जी आज ही शादी की शादी है अब कैसी शादी लड़के वालों ने इंकार कर दिया है, शादी के सौहक के जोड़े शिले पड़े हुए हैं, अब न कभी शादी की टोली उठेगी ना बारात आएगी, मिल गया ना इस साफ बिचारी, बिन मा की बच्ची है, इनके जीते जी उसकी शादी हो जाती तो अच्छा था, इनके बाद मैं कहां समाल पाँगा उससे बहुत बुरा हुआ, माजी शांती कहा है अरे बेटी, अपने आपको कमरे में बन करके रखा हुआ है, कितनी बाद दर्वाजा खटखटा है, ना दर्वाजा खोलती है और ना बोलती है देखिए, अगर आप कोशिश करें तो शायद वो दर्वाजा खोलते है उसका कमरा ये है चांती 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 तरवा ता खोलो चांती चांती मा चांती मा चांती याँ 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 सब लुबाँ माँ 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 मुप माँ माँ बिदे तर रेडि़ देकान जा हमें करता है, जहाँ पाला हुआ जारा हुआ है, जहाँें जारा हुआ हुआ है। मुझे इंसाफ चाहिए देखिए ये जो काम हम करने जा रहे हैं होगी तो एक हजीब बात है भारत किनारी ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि रेपिस का ये हाल भी किया जा सकता है लेकिन इसमें खत्रा भी है चेल भी हो सकती है इसलिए अब भी वक्त है जो लड़किया हमारे इस प्लैन से अलग होना अलग हो सकती हैं नको जी हमको अलग नहीं होना हम लोगा खासम खाते हैं कि हम लोगा आपके साथ इच्छे हैं आप लोग सब इसको राज रख पाएंगी तो सुनिए किरन दथ हमें पुलिस की फाइलों से ऐसे आदी मुझ्रमों के नाम और पते लाकर देंगी जो कानून की पकड़ से बच निकले और फिर आपने से दो लड़कियों की टीम उन शिकारियों को फांस कर लाएगी फांस कर लेकिन कैसे ये दवा टीम को दी जाएगी और फिर शिकारी की नजर बचा कर इसे उसकी शिराब में मिलाया जाएगा इस दवा से शिकारी दो तिन घंटे बेहोश रहेगा लेकिन अगर उन्हें शिराब इचने पीता हुईगा तो ओरत शराब दे तो अयाश आदमी ना नहीं कहता बेहोश करने के बाद उसे यहां लाया जाएगा मैं उसका आपरेशन करूंगी और फिर दूसरी दो लड़कियों की टीम उसे वापत छोड़कर आएगी किसी को और कुछ पुछना है शिकार होने से पहले अगर शिकारी ने उन लड़कियों को पैचान लिया तो और हाँ इस बात का ख्याल रखा जाए कि लड़की का रेपेश से पहले कोई वात्ता ना पड़ा अपनी रक्षा आप करेगी आज की जबनी ओरत कर की तरह पे बच्दा रहेगी आज की जबनी ओरत अपनी रक्षा आप करेगी आज की जबनी ओरत कर की तरह पे बच्दा रहेगी आज की जबनी ओरत कितनी हसी लड़की है मिस इंडिया ज़रूर बनेगी तो इससे आपको क्या है आप इसमें इतने दिल्चस्पी क्यों ले रहे हैं दफ्तर नहीं जाना है दिल्चस्पी तो तुम में है डालें दफ्तर तो रोजी जाते हैं ऐसे रोज दो छुटिया मनाऊगे न तो बिजनस में नुकसान होता है और तुम जो हर मैंने वरत रखती हो जिससे मेरे वीवाहिक जीवन में उतल पुतल हो जाती है उसका क्या अरे ये अज सुबे सुबे भुतसवार हो गया है और लिंग ने अरे रे एक बार एक बार आपच्छिए जाना है अच्छे डालिंग भाई भाई शाम को चल ददी हमोई डालिंग बेट करना मेरा लफ प्लीज कहां जाना है आपको नाशनल पार्क बेंग की जारा हूं प्लीज कम पाइड़, यह ब्लस्ट माइग का अब यह पियेंगी आप जी नहीं, मुझे सब्दी है, आई सब्दी पिलेंगे आज हम भी ब्राइंदी पिलेंगे अब तुम ऐसे पाप मिलानी का, कर जैसा अंजाम नहोंगा अग अपने अप्तारी का, अपनी दवा खुझ आप करेगी आज की लखनी औरत कल की तरह बेशना रहेगी आज की लख मी औरत अपनी रक्षा आप करेगी आज की लख मी औरत कल की तरह बेबशन रहेगी आज की डखमी औरत के बाद में अरे बाद मैं क्या काऊ अरे मेरा फेड़ और पातु कि अभक कि अ कि कि अधे ऐ पलिए मैं फ़रocol के नहीं है पागल लगता है क्या बात है राज तुम तो नेशनल पाग गए थे लाज क्या हुआ यार खोया का नूंड या रहे हो क्या बात है तुम होशानी एर क्या है क्या बात है को परिशानी है एक जो कर्णा वह बात श्रूंद को यूरा किया है यॉद्ध काम ले रहा हां कमां राज कमांट टेल में वाट हैपेंड तुम सच कह रहे हो राज यार फिर तो तुम्हें पुलीस में जाना चाहिए क्यों पहाँ जाने से कोई पाइदा नहीं बद्नामी किसी और कुछ आथ नहीं आएगा उन लड़के ने मुझे काला कुबल दी अब आथ माते हैं किसी और कोई रास्ता नहीं मेरे पास फिकर मत पर राज पर जाने लाज पुलीस यहां क्या हो रहा है इसाथ इंस्पेक्टर साब कुछ नहीं पर्स मिल गया है जाओ राज फिकर मत कर यार जो भी भवान करता है अच्छे के लिए करता है क्या बात है आथ सब लोग बहुत खोश है उस आदमी ने पुलिस को बयान दिया है यूसे खसी किया गया है सुरेश और पुलिस यह सोच रही है इस आजीब केस को किस दाफा के ताहत रेजिटर किया जाए मुझरीमी हमला या चोरी वो तो बात में तेह होगा उसके पास इस बात का क्या सबूत है कि उस पर किसी ने हमला किया है हो सकता है कि उसने खुद अपने अप अरी यह मर्जात है ना राजपार छोड़ सकती है पर अपनी मर्दान की नहीं अगर नए जुर्म होंगे तो कानून भी नए बनाया जाएंगे कि अ कि अ कि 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो पुलिस विभाग का कहना है कि बलातकार की घटनाओं में कमी आ गई है पुलिस को आशंका है कि इन घटनाओं का संबंध गास्ट्रेशन की बारदातों से है कि बिटन है कि तुम्हारा क्या खाइल है छेर में दिन लोगों को नामर्द बनाने की दो भारदय। निए पीछ जिए कि ईडन में का हत तो आद में इससे इसे क्या फाइदा हो सकता है few ऄड़्य province सकता है मुझे तु यह किसी पागल आदमी का काम लगता है पागल आदमी या पागल आउरत गुट यह तुमने इंटेलिजन बात करी अगर कोई आउरत ऐसा करे तो उसका कुछ मतलब निकलता है I mean some sort of revenge मतलब और देखो वह करें एक औरत के दिल को औरती अच्छी तरह समझ सकती है इसलिए केस मैं तुम्हारे सुपूत करता हूं आप तो चावी चोर के हावाले कर रहे हैं क्या बतलब औरतों के खिलाफ केस औरत के हाथ कि मैं उनकी तरफदारी ना कर बैठों ला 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 अगा कि आख यह जारलिंग कि आज कि सी पार्टी में जाने का प्रोग्राम है आपका नहीं तो जब से मेरे प्यार रूठे हैं किसी पार्टी में जाने को ची ही नहीं चाता मेरी बैट आज तो मेरी रूठे प्या को मनाने का दिन है अज तुम्हारे व्रत का आखरी दिन है मेरे पास मत आओ भगवान के लिए मैंने अपने पापों का प्रैस्चित करने के लिए 20 दिन का व्रत और रख लिया है 20 दिन और क्या बात है किस पाप की सजा दे रहे हो मुझ मैं तुम्हारे दिल से उतर गई हूँ कांता तुम मुझे घलत समझ रही हो यह भी नहीं वो भी नहीं तो बात क्या है भगवान के लिए मेरी तपस्या भंग मत करो मा अच्छा आज मैं भी देख तुम्हारे सथ और अपनी प्यास की सीमा देखते हो रिशी विश्वा में जितने हैं या फिर मेंगा पल पल जल मेरी आत्मा मेरे सजना हो गए महात्मा अग क्या मैं करूँ परमात्मा मेरे सजना हो गए महात्मा अग क्या मैं करूँ परमात्मा मेरे सजना हो गए महात्मा तर खिर में परमात्मा अग्वारे सजना हो गए महात्मा आत्मा अग्वारे लूगे महात्मा हर बात पे बोले नहीं, नहीं मैं धक गई सुनके नहीं, कभी हात बहो मेरे भालमा हर बात बोले नहीं नहीं हर बात ठोके नहीं नहीं मैं ठक गई सुनके नहीं नहीं कभी हाथ को हो मेरे बाल मा पल पल जले मेरे आत्मा मेरे सजना हो गए महात्मा अग क्या मैं करूँ पर महातुमा मैर सजना हो गए महातुमा ये रात थे प्याडी जमा जमा तुम भाग रहे हो यहाँ वहाँ क्यों दूर हो मुझ से मेह विवाँ क्या मैंने किया है जालमा ये रात थे प्याडी जमा जमा तुम भाग रहे हो यहाँ वहाँ क्यों दूर हो मुझ से मेह विवाँ क्या मैंने किया है जालमा पल पल जले मेरे आख तुमा मेरे सचना हो गए महतुमा अब क्या मैं करूँ परमातुमा मेरे सचना हो गए महतुमा पल पल जले मेरे आख तुमा मेरे सचना हो गए महतुमा कि आख तुमा मेरे देख पैदा करने वाला और मारने वाला भगवान यह तो हम बूरक हैं जो अपने आप पर तोमत लगा बैठते हैं जगास इंसान के मन में पाप जगाने वाला भी भगवान है कि नहीं क्या बोलता है बरावक्ष अंप्ट कर मेरे इकलोते बेटे को पुलिस क्यों पकड़ने लगी इस इलजाम में बलतकार के इलजाम में में अब इस निरदोश को यह भगवान अदालत में बचाने को आएगा क्या बोलता है अरे अंकल यह चोटी चोटी बातों में भागवान को क्यों घजिटते हो यार उसे बचाने के लिए तो अपने रेप स्पेशलिस्ट महें दर बाव यह काफी हैं सहाब तो घर पर नहीं है कहां गए आज बेबी का बर्दे है वो केक लेने ग अच्छा ऐसा करते हैं अभी चलते हैं कल फिर तुम्हें मिलवा दूंगा है अच्छा एकाम करो तुम अभी जाओ कल सुबह तुम्हें आफिस में मिलवा देंगे जाओ आँ जाओ प्रफाइज दो नहीं मैं दूगा है अपपो पपो बेबी तो आपके दोस्तों के साथ बाहर गई है नेरे दोस्त हाँ वही जो पाटी पर शेंपेन की बोतल लेकर आई था जटे वह बदमाश बदमाश उन्होंने तो बहुत अच्छे सूप पहन रखे थे इडियत प्रेजेंट लेने करे हैं जी हाँ पुली स्टेशन हम आपकी रीपर दर्ज करने से क्या होगा इंस्पेक्टर अगर मेरी बेटी को कुछ हो गया तो क्या हो गया है अपकी बेटी को मैंड़ साहाब आपका कहना है सुरियकान आपका क्लाइंट है और आज आपकी बेटी का जनम दिन भी है हो सकता है आपको खुश कहने के लिए इताय ले गया हो मैं उन हराम जादों को अच्छी तरह जाता हूं वह तो छटे वह बदमाश है देखिए अपने रिपर्ट हमें करवा दी हमें क्या करना है यह हमारे पर छोड़ दीए हेलो, हेलो कमिश्णर साथ, आई आई यह मैं अंदर बापाई पर बेटी को कुछ पता चला? वहाँ बेखिया सही मैं चल करें सर पपु कहा है? पपु कहा है? कमिश्णर साथ ने उसको दूंदे का पूरा बादा किया है मुझे बादा नहीं, अपनी बेटी चाहिए तुम्हें मालू है अगर पुलीस ने कुछ देट कर दी तो उसके साथ क्या हो सकता है? गुंडे उससे छोड़ देंगे क्या? मैं कुछ नहीं जानती है मुझे अपनी बेटी चाहिए अगर उससे कुछ हो गया तो मैं अपनी जान देदू यह सब तुम्हारे के हुए पापो की सजा है जो हमारे पेटी मुगत रही है अब शायद एकी रास्ता है करदद तो जाओ जाओ मुझे पापो चाहिए मुझे पापो चाहिए आप और इस घर में कि अग्याशी का अड़्डा देखने आये हैं या फिर अग्याशी करने मेरी मासूम बेटी है पापो महेंदर बाबू बेटिया और बेहने तो सभी मासूम होती है जब तक वो किसी मर्द के हाथों खराब नहीं हो जाती सूरे काथ को तो आप जानती है वो पप्पू को बहाने से ले गया है देखे अगर मेरी बेटी को कुछ हो गया तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा लेकिन सूरे कान तो शरीफ पाप का शरीफ बेटा है आप ही न अदालत ने थाबित किया है वो सकता है वो उसे सेयर करवानी ले गया हो या फिर उसे जनम दिन का तवफा देने आप घर जाएए आपकी बेटी तवफा लेकर आती होगी मैं आपके पस बहुत आस लेकर आया हूँ आप ही है जो उसे उस कमीने से बचा सकती है क्यों यह याद रहा कि पपो आपकी बेटी है और यह भूल गए कि मैं भी किसी की बेटी हूँ जिसे भरी अदालत में आप नंगा कर चुके हैं मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ आपके पाँ पढ़ता हूँ उसे बचा लीजी प्लीज बहंद्र बाबू मुझे आप पर तो कोई तरस नहीं आता अगर तरस आता है तो पपू पर इसलिए नहीं कि वह आपकी बेटी है लेकिन इसलिए कि वह भी मेरी तरह एक लड़की है और मैं उसके साथ कभी वह नहीं होने दूगी जो आप चाहिए मैं उसे बचाने के लिए अपनी चान लगा दूगी झाल, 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 झाल झाल, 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 झा प्रेजिन की बाद की चीन मैंने वो भी देता हूँ रेता हैं रेता हैंकल बढ़ी हैंकल अ अनकल, य्कल रйका से भाया भाया? आसे lap बाला परेस्टेइस जया ल모का से तान के जनो की डीकि घाली अ! प्रन resultान का हाई मितम Foods टिकेट टिकेट रिले अंकल यह क्या करें आप? बढ़िया प्रेजिंट के लिए तो यह खेलना पड़ेगा नहीं अंकल नहीं अंकल नहीं नहीं ममी नहीं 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 यह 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 मुझे मम्मी के पास ले चलो यके फॉके मम्मी के बेझ me बेची बेची पहुब हा खूँ पासो, अउे हा車 च्वतीक हा की झative के पास रुक जाहिए ना आज पपु की बद्धी भी है और फिर आज से आप उसके धर्म मा भी है आपका युकार अब कभी नहीं भूलेंगे यह तो मेरा फर्ज था अगर आपके साथ ऐसी घटना दुबारा हो जाए तो वकील मेरे गुरू महिंद बाबू को याद कीजिए गया महिंद बाबू एक गुंदा तो मुकाबले में मारा गया और दूसरे को हमने अटेंप्ट अफ ग्रेप के चुरू में किरफतार किया है आपकी बेटी की इज़त पर हाथ डालने वाला आपका पुराना क्लाइंट है क्या आप उसकी तरफ से लड़ेंगे अगर उस दिन आपने उन गुंदों को सजा दिलवादी होती तो आज ये दिन ना देखना पड़ता कांटो का काम है दामन भाड़ना खल मेरा था आज आपका है कल किसी कभी हो सकता है आपको इस अप्याने का हक है मैं वादा करता हूँ अब आज के बाद किसी रेप के मुझरिम को यह बचाओंगा महिंद्र बावू आज आपने अपनी जिन्दीगी का बहुत बड़ा केस चीट लिया है पदाई हो थैंक्यों आज लोकसभा में विपक्ष ने पुलिस दक्षता की भरसक निंदा की है और सरकार से मांग की है कि बलादार से संबत खानून को और कड़ा किया जाए अभी अभी खबर मिली है कि दिनेश कुमार जो बेहोशी के हालत में ज़ाडियों के पीछे पाया गया है उसने खुदकुशी कर ली है जांच के बाद पता चला है कि ऑपरेशन द्वारा उसे भी नपुन्सक बना दिया गया था ऑपरेशन से नामर्द करने की ये 32 वारदात है बहुत सोच विचार के बाद पुलिस इस नतीजे पर पहुंची है कि इन वारदातों के पीछे औरतों के एक गिरों का हाथ और पतला रेस्टोरेंल से राधा नहीं आई और मैं शिकार के साथ देखे लिए हूं उन्हें ट्राय पे चलने के जित कर रहा है उन्हें समझ भी नहीं आता मैं क्या क्या हूं तुम घबरामत में अभी आती है इस बहुत देर कर दी जाने वान जी वो रॉम नंबर लग गया ना बहुत खुबसूरत हो तुम थांक यू मैं घंटी बजाने ही वाला था तुम्हें किसे बता चल गया कि मैं आया है जो भी कहना जल्दी को मैं जल्दी में गए अखो शोणियो काट बठन ली तो को और ही तो कम सब्सक्राइब यह प्याला चाहते पूछ लो सूरच खिर कभी चीज चलो कोई ने मैं खुदी बना ल मैं देखो किरन मैं तुम्हें आज नहीं जाने तुम्हें मेरे सवालों का जवाब देना मैं पूछ सकता हूं तुम मेरे साथ ऐसा अजीव यभार क्यों कर रही हो कौन सा अजीव यभार दूसरों के गुनहाओं के सजा मुझे क्यों दे रही है सूरज तुम जानते हो मैं पहिया बुझने के आधी नहीं तुम मुझसे प्यार करती है तुम्हारी कलपना की छाया हमारे बीच में कोई नहीं आया है यह कलपना नहीं हकिकत है अब इस छाया ने सारो हाथों वाले रावन का रूप धारन कर लिया है मुझे यह सारे हाथ काटने ऐसे दो हमारी जवानी बर्बाद हो जाएगी हो जाने दो बर्बाद वैसे भी इस जवानी में रखा क्या है चले मुझे जुटी पे रिपोर्ट करना है एक और ट्रिंक लीजे ला अब भी तो सारी रात बाकी है एक और रस में मौका भी है दुनिया भी है जानेवान यहां से निकले मैं अभी चाहिए फोन करके तुमने मेरे दिल की बात चीर ली रात को लेट हो जाएगा ना घर में बता देती ना क्या हुआ? यह वही चानवर है जिसने मेरी इस्दत लुटी है अगर मैं इसके सामने आ गई तो सारा प्लैंक चॉपट हो जाएगा सल्मा यह काम तुम्हे करना होगा फिकरने कुकर इस चानवर के नाक में मैं चनफिल डालती और अगर तुमने काम कर लिया तो डाक्टर आशा से कहना कि इसे छोडने मैं चाओंगे यहां तो एक और चानवर मौचूद है तुम उसे समालो मैं से समालती है मैं चानव प्लीज आई आये प्लीज आये थेक यह हैं थैक यह थेक यूज्ग अलो विए थैक यह थाया आई लीजी ना एक पैक यह थेक यह थेक यहां जलके पित आया नहीं पैक यहां प्लूड़ अलो सूरज मैं जानी बक्षी बोल रहा हूं बटलर बार से तुम इतनी रात के इत मड़े में क्या कर रहा है कि रिम दज यसी शरीव लड़की यहां बदनाम हो सकती है क्या वक्त नहीं रहा मेरे दोस्त फुर्मा रहा हूं वो किसी अजनवी के साथ बैटी शिराप पी रही ह तुम यह हाप तक? चला गया था आखरी बारा है फिर दुबारा तुमारी जिंदेगी में कभी नहीं होगा फिर तो तुम्हें चाय का एक प्याला मिलना ही चाहिए क्या ज़रूर है कि चाय पी जाए मैं भी तो तुम्हार साथ शराप पी सकता हूँ शराप? मैं कब से शराप पीने लगी? मालू में एक अच्छी भली लड़की नहीं जूटी के बहाने नजने कबसे रात रात पर शराप खानों में बटकना शुकर दिया देखो तुम मुझे गलत समझ बैठे हो मैं तुम्हे वाखी गलत समझ बैठा था हदालत में वाकिल ने ठीक ही कहा था तुम्हे कई आश लगी हो जिसे एक ही राज में कई मर्दों कर सकता अपनी किरन के बारे में ये सब कुछ कहते हुए तुम्हे शरम नहीं हाती? तुम तो सच का बुरा मान गई मैंने तो तुम्हारे जूट का भी बुरा निज मान गई तुम शायद ये चालना चाहते हो कि रात पटलर बार में मैं क्या कर रही थी यही ना तो सुनो किरन तुम और तुम्हारी सेलिया जो कर रहे हैं वो गलत है चुर्म है चानते हैं लेकिन इस रावर हम सब अब ना बढ़ चुके हैं यह लोटना मुश्किली नहीं बलकि नामुम्किन है को यह सब लगल लुटना कियों कि आते हाग इस यह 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 रह लुए कणिए लिए गटा लिए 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 ल ten दो हुआ लोहां है कर दो फिस और सोर्ड लिए लो हो एंगे कर दो हुआ है कि इरादा क्या है कि इरादा तो टुक्रे टुक्रे कर देने का है जी तिल करता है काट के रख दू ऐसे खरभूजा चुरी पर गिरे चुरी खरभूजे पर कटता हो जाए है हो जाए है इक दूद्ध कर आइस दूद्ध कर दो आए जल दूद्ध कर दो दूद यह जाए है तौबा तौबा अल्ला तौबा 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 अल्ला तौबा एई एशी वसीन यक्षो समझ है तौबा थे लड़के हूँ तौबा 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 लोगा लुच्चे बाता लुच्ची क्या क्या तुक्रे से दिवू दिल में ताहे कच किर दू पर अल्ला से डरती हू ताबा ताबा अल्ला ताबा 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 मेरी ताबा चार मीना के पते मेरे आगे पिछे धिरते हैं अल्ला खसम क्यों मैं बोलू बख्य जैसे घिरते हैं हूँ दिल के हूँ मैं उतने कडवे जिछ निमों के मिठी हूँ दिल के ताहे कच किर दू पर अल्ला से डरती हूँ ताबा ताबा अल्ला ताबा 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 मेरी ताबा ताबा सेा याल्ला झाला, लाला, लाला... सुनतो बात बताओं मेर की धैंसे सुना सामरिया बात सी का अब हो जाए तो कैसे बजेगी बात सुरिया बात बताओं मेर की धैंसे सुना सामरिया वासी का अब हो जाए तो कैसे बजेगी बात सुरिया चल है साड़े जगड़े के जाओं उसके छुच्पी करते हूं दिल करता है काच के रखूं पर अल्ला से डरती हूं तौबा- तौबा- अल्ला तौबा- तौबा तौबा अल्ला तौबा ऐसी वेसी नक्र समझ है ऐब आतती लड़ते हूं लोगा नुचे बाता लुचे क्या क्या तुख्रे से छिऊं गयता है काच के रखूं पर अल्ला से डरती हूं आपा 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 आल्ला आपा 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 मेरिन आपा हादी धुण हादी टादी लगे बार्व। खुक पुक सुप्से, क्या सोचरे? तुम और मैं इस वीरान जगे में अकेले हैं, कोई रोपने वाला नहीं, कोई देखने वाला नहीं, आओ ना आरे मैं बुला रही हूँ तुम्हें, एक औरत, एक मर्द को, आओ ना तुम कैसे मर्द हो, क्या मेरे जिस्म की पुकार तुम तक नहीं पांच रही है यह मेरी हालत किस ते की है, ना मर्द, मैंने तरी मर्दानगी को ललका रहा है, हिम्मत है, तो आगे बढ़ पुट सक देव, अगर कुछ नहीं कर सकता, तो कम से कम हाथ तो उठा आगे कि अगर का नहीं अगर मेरे बढ़ यह मेरे जएग सकता, अागे बढ़ यह अगर बढ़ डे यह अगरूँ वह मेरे जहीं कर दो तो कि अगरूँ अलो काम सोनवानी हम मूलचंद बात करता है हाँ साइं मूलचंजी हाँ सब ठीक है हाँ अरे शादी की तारिफ तो पक्की हो गई न हम सब रिष्टेदर को इंफार्म कर दू अरे कार्ट शपा दू शादी के बोलो नी अच्छा वादाई उजन तवाखे ताइं मूलचंजी तांके भी बढ़ाई हूं समझें लक्क लक्क बाते हुजन अच्छा साही नमस्ते शुकदेव पेटा तेड़े ससुड का फोन आया है शादी की तारिफ पक्की हो गई पड़ी खुशी की बात है जी पिता जी बेटा हम लोगों ने तेरी शादी की तारिफ फिक्स करनी पि शार जी लेकिन है यह शादी नहीं कर सकता अड़ी हुख-क्वास बंद करो लड़की तूने पसंदद की है शादी के लिए जिद तूने की है और अब कहता है कि तू-आ-आ मैंने कहा था है लेकिन अब मुझे लड़की के चाल-चलन के बारे में शक है लग्जे बाहर से ब कि यार्जुकू इंदर्जित इंस्पेटर किरन क्या तुमारा गया और सुर्य का अंजल में हैं हम सब की बर्वादी के पीछे के रंदत का ही हाथ है वो ठीक कहती थी कि उससे दुश्मनी हमें भारी पड़ेगी जिन्दा लाश बना दिया है मुझे वो कैसे उसी के हाथों मैं नावर्द बनाया जा चुका हूँ हमने किसी को बताया नहीं है लेकिन हम दोनों भी कसी हो चुके हैं कि यह वन हमें इसके रिपोर्ट पुलीस में करते उससे क्या होगा शामशटी पुलीस किरिन को गिरिफतार कर लेगी फिर अदालक में केस चलेगा और सारी दुनिया को पता चल जाएगा कि हम लोग नामर्द हैं कि हम लोग जहां से गुजरेंगे लोग हमें चक्का कहकर पोकारेंगे हमारा मजाग उड़ाएंगे अब मेरी तो मेरी तो शादी की तारीक भी पक्की हो चुकी है वह भी टूट जाएगी शादी कि लेकिन सुहाग रात के दिन है तुमारे बीवी को पता चल जाएगा कि तुम नामर्द हो तब तक हमें दहेश तो आ चुका होगा क्यों ना हम किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें ड हाँ लेकिन अगर उसने भी बाद फैला दी तो नहीं यह नहीं हो सकता क्यों ना हम किसे दुसरी शेयर में चले जाएगा कड़ोक्टर हमें जानता है नहीं हो भागल हो गयो धुर्द कोई भी डॉक्टर हमारी मधद में ही कर सकता है हम लोग जीते जीग कबर में पहुंच के हैं कि चलो यहां से कि क्या हुआ आखे आई यह बेवकुफ आज बंबई के पुलिस कमिशनर ने पत्रकारों को बताया कि यह कैस्ट्रेशन नपुम्सक बनाने की यह घटनाएं हमारे देश में पहुता है तुम लोगों को ज़रा इंपजार सो नहीं करना पड़ा नहीं दीदी तो हम चले जैसे ही ऑपरेशन हो जाए आप दूसरी दो लड़कियों को इंफॉर्म कर दीजी नीलू आपरेशन को सारी तयारी कर दी दीदी मैंने पानी गर्म कर दिया है और इंस्ट्रूमेंट भी स्ट सब्सक्राइब कर दो लूगे थैंक यू पुलिस को यह शक है कि यह उसी गैंक का काम है जो रेपिस्ट को कैस्ट्रेट करता है पंबई शहर में इस संबंद में पत्रकारों को यकीन है कि ये बदले की कारवाई है और ये महिलाएं ही हो सकती है मामी मामी बत्रकाराः कि बत्रकार फाल कि बतितक rég सकत्मी मैं कहा गा ही कर दिक कप consell मैं लो मैं एका कलने को लेका कि तो स्मती हे ही मैं जो पुर गुषन प्रहर एक एका का कहा है यह प्रहर 흡़ dinner और मोंम क्यों सेचों कर दो हालो किरन आशा क्या बात है मेदे से खून हो गया है आशा सुनो घबरा नहीं किसी चीज़ को छुना नहीं राभी आती हूं कर दो किसी चीज़ करता नहीं किसी चीज़ का बात है कर दोग मों भूछ जो बाए पना। आशा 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 किरन, मेरा पती और मेरी बेटी दोनों एक ही पल में मुझसे पिछड़ गए जिसने मेरी बेटी की इजद दर जान ली, उसे आज मैंने खत्म कर दिया अब जीने का कोई मकसद नहीं रहा अलविदा हालो, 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 सन्मा, डॉक्टर आशा मर्ता ने आत्माते अधर लिये तुम सब लोगों को इंपॉर्म करती, नहां जाओ, प्लीज, चल दियो औरिवली नैशनल पार्क में ताजा खोदे हुए गड़ों से दो लाशे मिली हैं, एक मर्द की और दूसरी आउरत की ये पता लगाने की कोशिश हो रही है कि ये लाशें किन की हैं मलाबार हिल की एक उंची बिल्डिंग से कूद कर दो नाजवानों ने आत्मात्या कर ली है फुलिस ने लाशों की शनाफ के बाद बताया कि ये दोनों कैस्ट्रेट करके नामर्द बना दिये गए थे इनके नाम थे रंजीत और शाम सेथी ताजा मिली रिपोर्ट्स के अनुसार पिछले दिनों रेट की संख्या में बहुत कमी पाई गई है अब तुम ये बता रही हो कि ये टेलिविजिन, न्यूस पेपर और रेडियो में जो आ रहा है तुम उस खुनाह में भी शामिल हो तुम मेरी शरीक हैयाच मेरी बच्ची की मा हो ऐसी बजारी हरकतों पे उतर आओगी ये मैने कभी सोचा भी न था तुम क्या समझती हो कि ये सब करके तुम इंसानियत की बहुत बड़ी खिद्मत कर रही हो इंसानियत की खिद्मत नहीं कर रही तो क्या अपनी बेहन शाहिना की तो खिद्मत कर रही हो ना क्या तुमें नहीं जानते उसकी हालत आज भी मर्द के साय से काप उड़ती है उन्हें तुम क्या समझती हो इस तरह शाहिना का इलाज हो जाएगा शाहिना का इलाज नहीं हुआ तो क्या लेकिन कितनी औरता शाहिना बनने से तो बच जाएंगे ना मैंने ये फोटोग्राफ्स आपको इसलिए दिखाए हैं कि शेहर में लोगों को नामर्थ करने के जितने भी केसिस हुए हैं अगर आपने गौर किया हो तो उनमें एक बात कॉमन है और वो यह कि यह सब किसी ना किसी वक्त बलातकार की जुर्ब में पकड़ गए हैं और इन सब के नाम हमारी पुलिस की फाइस में मौझूद है इसलिए मैं यह कहना चाहता हूं कि वो बचे वोई रेपिस्ट जिनका नाम अभी भी हमारी फाइल में मौझूद है अगर हम उन पर नज़र रखें तो हम इस केस की तह तक बहुत जल्द पहुंचाएं लड़कियों को छेडने और बलतकार की केसे में कमी आ गई है यह काम जो भी कर रहा है पुलीस का ही काम कर रहा है लेकिन वो लोग कानून का अपने हाथ में ले रहे हैं इसलिए उनका पकड़ा जाना निहायस सुरू है सुकू क्या बात है यार कॉंग्राचुलेशन्स सुर सुना है कि लड़की के माबाब काफी अमीर है अरे यार दुपैर में दारू तो कुछ नर्वस है इसलिए मेरे साथ बहुत बुरा हुआ यार क्या हुआ इस सुकतेज अभी तक तैयार नहीं हुए तुम्हारे पिता जी होने वाले समधी के साथ किसी बात पर झगड़ा करने हैं चलो मेरे साथ अरे माझी बारात तो वहां जाने वाली थी वो यहां क्या करने आगे पता नहीं चुलो मेरी साथ आओ हुँ तो है के आहीं ब आत लाने के कोई जरूत नहीं है मैं मंगनी तौड़ने आया हूँ हम मुल्चन जी आपको मेरी पगड़ी उच्छालने की वजा बतानी होगी वरना नहीं तो बाराच जाएगी और दुनन को साथ लेकर आएगी वड़ी तुमको अपनी बेश्टी कराने का शौक है तो सुनो वो यह है कि तुमने हमारे साथ दोखा किया है तुम हमारी बेटी की जिन्दगी बरबात करने चले थे तुमारा बेटा सुपदे सुनवाने और उके काबिल नहीं है ये बात तुम्हें हमसे चुपाई क्यूं क् वाकवास करते हो क्या मेरा बेटा नामर्द है बिल्कुल जिस लड़के पर भरी अदालत में रेप का केश चल चुका हो तुम उसे नामर्द कहते हो अरे वड़ी तुम्हारे होश ठिकाने हैं के नहीं मुझे आज ही चिठी मिली है किसी केटी की इसमें साफ साफ लिखा है तुम्हारे बेटे के बारे में मूलचन जी मुझे भी एक चिठी मिली है कि आपकी बेटी का चाल चलन ठीक नहीं है लेकिन मैंने विश्वास नहीं किया आपको आपकी बेटी के बारे में कोई लिखे तो क्या आप मान जाएंगे किसी दुश्मन ने आपको ये जूटी चि अभी अभी फैसला हो जाएगा कि डाक्टर गनुत्रा इस लड़की को ले जाए अंदर मुएन कीजिए ठीजिए कीजिए शौक से आए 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 हजाओ पिता जी ये क्या पत्यमीजी है शुक्जेदी चलिए हाँ कीजिए पिता जी ये लोग हमें करने पर तुले हुए है और आप इनकी हां में हमिला रहे हैं मैं ये शादी हर्गिस नहीं कर सकता अगर ये बात सही नहीं तो टेस्ट करवाने में डरते क्यों हो यूश अभी इडियाट इसका मदले बात सची है कौन कहता है मैं नामर्द हूँ मैं नामर्द नहीं हूँ मैं मर्द हूँ मैं मर्द हूँ पिता जी मैं यहाँ एक पल भी नहीं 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 सकता मेरी इंसल्ट हुई है I'm going अरे सुख्जे बाबु कामका इश्यू बना रहे हैं एक मिलड की तो बात है। यू पासुटफ। पर जो! एक मिलड की तो बात है बिटा सुनो तो सुनो! सुनो! चकखा, चकखा! मालिक की आतमे है जान बची दाख हो भाइं असान जो जूले लाल देखा हुआ मेराई पार कि यह केड़ी किरंदत्थ हो सकती है कि अब शुक्देव मैं भी आउं नहीं किरंदत्थ से सर्फ मैंने पूंगा ठीक है जा कि कौन है पूलवाला मेम साब कि कोई बात नहीं किरंड़ कि मैं फिराओंगा आज मैं अकेला आया हूं सबका हिसाब चुकता करने जैसे आये हो वैसे वापत ना जा पाओगो अपना चहरा आइने में आखरी बार देख रहें कि उससे पहले मैं तुम्हें हमेशा के लिए खामोश कर दूंगा कि है। जाता है जाता है है जाता है में वाध कर दो कर दो कि मैंट कर दो कर दो, आाज कि अ हले कि अ कि और वो coordin early कर दो हो, हुआ है, हुआ हाग हाओ, हाँ, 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 हाँ तूर्या, तूँ भारी पिस्तोल का है जेले पिस्तोल जाओ सुगर expresह जीथ सुगर बजल सुगर शुटर सुगर जगर झाल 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 बाता कागान परा मर्फ वंता फिर्टाथा था झाल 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 अब तुम भाग कर कहा जाओगे सुक्टेव अब तुम जिंदगी भर के लिए बेकार हो चुके हो हम तुम्हें ना मर्द बना चुके हैं चाहती तो उसी वक्त तुम्हें गोली से उड़ा देती मगर नहीं तुम्हारी सजा यही है कि तुम इसी तरह जीओ एक आधे अधूरे मर्द की तरह तुम पर तुम्हारा वंचाकर खत्म हो जाएगा तुम्हारी चिता जलाने वाला कोई पैदा नहीं होगा तो हमेशा हमेशा के लिए बरबाद हो चुके हैं किरंदत हमेशा हमेशा के लिए तुम भी बरबाद हो चुकी हो अब तुमसे शादी करने वाला कोई नहीं है रमश बच्जात मैं शादी करूंगा किरंदत से नहीं सारी दुनिया को पता चल चुका है कि मैं ना मर्द हूँ मैं ना मर्द हूँ मैं ना मर्द हूँ एक जिन्दा लाश हूँ एक जिन्दा लाश हूँ में भाव दूद को वे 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 खिलयाओ हम तुमारे साथ है हम तुमारे साथ है यही वो अदालत है यहां मैंने अपनी कानूनी बाजीगरी दिखा कर सच को जूट और जूट को सच साबित किया है और ना जाने कितने मुकद में जीते हैं आज भी अगर मैं चाहूं तो अपने मुखालिफ वकील ने जो मेरी मुख्किला पर कीचड उचाला है उसका मूँ तोड जवाब दे सकता हूं लेकिन आज इस अदालत में उसलाब उन इल्जामाद का मूथ और जवाब होगा जो मेरे फाजल दोस्त ने इन पर लगाए लेक्साल लेक्साल लेक्साला मैं इस कीता पर हाथ रखकर कसम खाती हूं मैं जो भी कहूंगी सच कहूंगी सच के इलावा कुछ नहीं कहूंगी यह पवित्र गीता इस पर सच बोलने की कसम मुल्जिमों के कटेरे में खड़ी हूए एक जखमी और इंसाफ बाटने वाली अदालत जिसके हाथ उस कानून से बंदे हुए हैं जो इस तेश के नेता और लीडर बनाते हैं माई लॉड जो कुछ हुआ उसकी जिमेदार मैं हूँ लेकिन ना तो मैं इस अदालत में रहम की भीक मांगने के लिए खड़ी हूँ और ना ही मुझे अपने आपको कानून के हाथों से बचाना है माई लॉड मैं अपनी सफाई नहीं बल्कि उस कानून के असली रूप को पेश करना चाहती हूँ जिसके हाथार उचोड तरवाजे है जो बड़े से बड़े पापी और मुझेम को इस अदालत के इंसाफ से बचा लेता है आपजेक्शन मिलॉड मुल्जिमा बिलावजे कानून और कानून के बनाने वालों पर कीचर उचल रही है I see no provocation मुल्जिमा कानून के बारे में अपनी राय दाहिर कर रही है यहां के हर नागरे को कानून के बारे में अपनी राय दाहिर करने का हथ है आप जिक्शन ओर रूल प्लीस कंटीनिई हमारे देश के कानून में जैसे भयान अप्चोर दर्वाजे हैं इसकी गवाही उस बाप के आसू देंगे जिसकी पेटी पलतकार का शिकार हुई और अपने गले में फासी लगाकर मर गई लेकिन पलतकारी इस अदालत से साफ परी हो गए में इसके रंड यह अदालत बगएर गवाहों और बगएर सुबूत के किसी मुझनिम को सजा नहीं दे सकती मालोर मैं इस अदालत पर इल्जाम नहीं लगा रहे हैं मैं जानती हूं कि अदालत कानून के हाथों मजबूर है मैं दोशी उन नेताओं को ठहराती हूं जैसे कमसो पर नाकारे कानून बनाते हैं मैं उननेताओं को चुनौती देती हूं कि अगर अब भी उन्होंने अपनी आखें नहीं खोली तंकी बहनों और बेटियों की इज़्जत पर बादान लुट जाएगी पर दुष्ट पापी इस अदालत से साफ बरी हो गए थे जिन्होंने मेरे साथ बलतकार किया था इसलिए कि मेरे पास कोई गवा नहीं था लेकिन मैं उस गवाही का क्या करूआ है लॉट जो मेरी जिसम और आत्मा पर लगेवें जख महर वक्त देते रहते हैं पुकार पु मैं बेड़े हाज 20 जंगल जैसे शहर में आदाज गुम रहे हैं किसी मा बहन बेटी की इजब महफूस नहीं तो उस पुकार का क्या जवाब देती मैं लॉट जुम और पाप सहती और चुप रहती नहीं मैं लॉट ऐसा करना खुद एक बहुत बढ़ा पाप होता है मैंने जो भी किया है उसकर मुझे कोई शर्मिंदिगी नहीं है हर ना ही मैं आपको मुझरिम समझती हूँ लेकि कवा हो या ना हो मैं जानती हूँ कि वो पापी थे मुझरिम थे मर्द समाज में हर चीज का मालिक है पीत रिवाज उसने बनाए है कानून उसने बनाया है आरत को माता और जैनिनी जैसे पवित्र नामों से जरूर पुकारता है लेकिन सलूक एक मामूली दासी जैसा करता है अगर अगर कुटा जक्वी हो जाए तो उसे घर में रख लेता है मगरजब एक और बलतकार का शिकार हो जाती है तो उसे कबूल करने से इंकार करता है और जब वो औरत इस अदालत में मुकदमा लेकर आती है तो उसे गवा और सबूत मांगे जाते हैं मैं लॉर्ड हर जुन का गवा नहीं होता और अक्सर बलतकारी आसानी से छूट जाते हैं यह है आपका अंसाफ माई लॉर्ड यह है पवित्र गीता जिस पर हर रोज इस अदालत में सच बोलने की खत्म खाई जाती है अगर अफसोस किसी ने इस किताब के अंदर लिखी हुई सच्चाई को जानने और समझने की कोशिश नहीं की इस पवित्र गीता में लिखा है कि सच के लिए ना लड़ना अधर्म है पाप के खिलाफ ना लड़ना सबसे बड़ा पाप होता है मनू ने ध्रमशासर में कहा है कि मुझनम आप पापी वेदों का विद्वान ब्रामनी क्यू नहीं उसे भी फारण कत्ल कर देना चाहिए और इसमें कोई पाप नहीं है इतरुबस कुरान में लिखा है कि जानी को ठंक सार कर देना चाहिए हाई लॉड मैंने जो कुछ भी किया है उसमें गीता कुरान और मनु मेरे पक्ष में है यह अदालत किसके पक्ष में है यह मैं नहीं जानती है कि जब तक कानून में मुझरिमों के लिए चोड दर्वाजे मौझूद हैं तब तक उन चोड दर्वाजों के बाहर कोई न कोई किरन उन मुझरिमों के सजा देने के लिए हमेशा मौझूद रहेगी वह मैं न सही कोई और सही मैं जानती हूँ कानून की आँखों में मुझरिम और मैं यह भी जानती हूं आप मुझे सधा देंगे लेकिन कितनी एक साल दो साल शयथ वांसी तक लेकिन इस पवित्र गीता की किसम जिस तरह कल तक किसी औरत की इजब महफूस नहीं थी उसी तरह आप से रहती दुनिया तक कोई भी बलतकारी किसी जखमी औरत से नहीं बचेगा नहीं बचेगा यह उनर ता सुल यह उनर कि मुल्दिमा का बयान सुनने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुशी है जैसाहब इस से पहले कि आप अपना फैसला सुनाए एक मां को अपने फैसले पर अमल करने की जासत दीजिए और राइट यॉर ग्रांटेट पर्मीशन बेटी यह अदालत तुम्हें क्या सज़ा देगी यह तुम मुझे पता नहीं लेकिन मैं आज से और अभी से मैं तुम्हें अपनी बहु सुई कायर करती है करका साथ दूछी Bem करका साथ कर परला कर दो करत दूछीं कर दो खनो कर कर दो कर कर दो अपनी रक्षा आप करेगी है ये आज की औरत कल की तरा बेबस न रहेगी है ये आज की औरत करेगी है ये न रहे आज की औरत येँ आज की आज रहे है ये आज की औरत सकत कि मदें अपनस साम साम हु kilowосьर मत की औरत आज की औरत झाल झाल